टेन्यू सोच रहा होता है कि इहुन आजकल क्या कर रहा होगा। उसके हिसाब से ये सब उसका एक सपने जैसा उसे लगता है, क्योंकि वो अपने पहले प्यार को भूल नहीं सकता है। और तभी टेउन का फोन बजता है और ये फोन उसके फादर का होता है। फादर बोलते हैं कि टेउन, आज तो तुम्हारा काम पे जाने का पहला दिन है, क्या तुमने अपने आप को ठीक से प्रिपेयर कर लिया है? तो ट्यून बड़ी हंसी से बोलता है, हाँ हाँ, मैं पूरी तरीके से तैयार हूँ। तभी उसके पापा के बाद मम्मी उसका फोन लेके बोलती है, क्या तुम्हें राइस केक पसंद है? तब वो बोलता है अपनी माँ को कि माँ तुम ज़्यादा चिंता मत करो, मैं यहाँ पर एकदम ठीक हूँ। और उसकी माँ बोलती है कि आजकल की दुनिया बहुत ही कठिन है, लेकिन फिर भी तुम्हें अपने नेबर्स को जाके विश करना चाहिए, क्योंकि तुम पहली बार उनके सोसाइटी में मूव इन किए हो। तो ट्यून बोलता है कि ओके, मैं समझ गया हूँ। और वो अपने मन में सोच रहा होता है कि अकेले रहना और अकेले जॉब करना भी बहुत मुश्किल होता है। तो उसकी माँ कहती है कि तुम अपना घर बार अच्छे से संभाल के रखना, उसे ज़्यादा गंदा मत कर देना। और तभी ट्यून सोचता है कि मैं नेक्स्ट डोर में जो रहते हैं मेरे नेबर, उनके पास गया था, लेकिन किसी ने भी उस टाइम पे दरवाज़ा नहीं खोला था। और अपने मन में सोच रहा होता है कि हमारे उसके बाजू वाला नेबर किस तरह का होगा, क्या वो एक अच्छा इंसान होगा या बुरा इंसान होगा या कैसा नेबर होगा। तभी वो बेल बजाता है और वहां से आवाज़ आती है कि कौन है। तब वो ट्यून सोचता है कि शायद इस घर में कोई बच्चा रहता है, क्योंकि बच्चे जैसी आवाज़ आई है। और जब दरवाज़ा खुलता है तो ट्यून बोलता है कि मैं आपका नया नेबर हूँ, मैंने अभी अभी इस अपार्टमेंट को खरीदा है और मैं यहाँ मूव इन हुआ हूँ, मैं आपके लिए एक गिफ्ट लाया हूँ। तभी दरवाजे के अंदर से एक छोटा सा बच्चा निकलता है जो कि बहुत ही क्यूट होता है और बच्चा बोलता है हेलो। तो ट्यून अपने मन में सोच रहा होता है कि ये बच्चा जो है बहुत फैमिलियर सा दिखता है। और जो ट्यून है वो बोलता है अंकल। और ट्यून अपने वापस होश में आता है और बोलता है हाँ बेटा, I am sorry, क्या तुम्हारी मम्मी घर पे है? तो बच्चा बोलता है हाँ मेरी मम्मी घर पे है। तभी उसकी माँ आवाज़ लगाती है टेनू करके, और टेयून जो है वो सोचने लगता है कि ये आवाज़ कुछ जो है पहचानी हुई है। और उसकी माँ आके बोलती है कि मैंने तुम्हें कितनी बार कहा है कि तुम मेरा इंतज़ार किया करो, तुमने मेरी बात क्यों नहीं सुनी और दरवाज़ा खोल दिया। और तभी वो ऊपर देखता है कि कौन है और देखता है कि उसका नया नेबर है ये। तो वो अपने आप को इंट्रोड्यूस कराता है कि हेलो, मैं ईहुन हूँ। और तभी टेयुन एकदम शॉक हो जाता है। दोनों एक दूसरे को देखने लगते हैं, साथ में उनका बच्चा भी उन दोनों को देखने लगता है। और इहुन सोचता है कि ये टेयुन कैसे है यहाँ पर।
टेउन बोलता है ईहुन क्या ये तुम हो? और उसकी आंखों से आंसू निकल जाते हैं ये देख के कि हाँ ये वाकई में ईहुन है। और उसे लगता है कि जब उसने पहली बार उसे देखा था ये एकदम सपने की तरह है। और तभी ईहुन अपना हाथ बढ़ाता है और टेउन के आंसू पोंछता है। और टेउन सोचता है कि ये सब क्या सपने की तरह है, क्या यदि मैं अपनी आंखें बंद करूंगा तो क्या ईहुन वापस से गायब हो जाएगा क्या? और ईहुन फटाक से टेउन दोनों एक दूसरे को गले लगा लेते हैं। और टेउन बोलता है ईहुन मैंने तुम्हें सच में बहुत मिस किया, सच में मैंने तुम्हें बहुत मिस किया, मैं तुम्हें कभी भूल नहीं पाया। तभी बच्चा नीचे से बोलता है कि डैड क्या ये तुम्हारे फ्रेंड हैं टीनू? और तभी ईहुन बोलता है कि टीनू अब तुम्हारे डे केयर में जाने का समय हो गया है तो हमें जाना चाहिए। और तभी टेउन सोच रहा होता है कि मैं कितना भी शौक हूँ लेकिन ये मैं क्या कर रहा हूँ। और तभी ईहुन अपने बच्चे को बताता है कि ये जो है लिटिल ब्रदर, इन्हें मैं पहले से जानता हूँ करके। और उसका बच्चा कहता है ओके डैड। और तभी ईहुन सोच रहा होता है कि हमें मिले हुए 5 साल हो चुके हैं। और वो बोलता है टेयुन काफ़ी लंबा समय हो गया तुमसे मिले हुए, मैंने कभी नहीं सोचा था कि मैं तुम्हें वापस देखूंगा, तुम कैसे हो? टेयुन जो है वो अभी खुश हो जाता है और मुस्कुराने लगता है और अपने मन में सोचता है कि उसके मन को शांति मिली ईहुन को दोबारा 5 साल के बाद देख के। और वो बोलता है कि तुम कैसे हो? और ईहुन पूछता है टेयुन तुम कहाँ जा रहे हो? तो वो बताता है कि मैं अपने कंपनी में जा रहा हूँ। और वो जाने से पहले ईहुन के हाथों को पकड़ता है और बोलता है कि मैं आके बाद में तुमसे बात करता हूँ, मेरे लिए इंतज़ार करना तुम। ईहुन बोलता है ठीक है मैं इंतज़ार करूँगा। और जो टीहुन है वो एकदम एक छोटे से पपी की तरह होता है, जिससे कि उसे लगता है कि कहीं वो जाएगा तो वो कहीं खो ना जाए। और टेहुन बोलता है कि ठीक है फिर मैं जा रहा हूँ। ईहुन भी स्माइल देता है और ओके कहता है और वो चला जाता है। ईहुन अपने मन में सोच रहा होता है कि टेहुन जो है वो अभी काफ़ी बड़ा हो चुका है, मैच्योर हो चुका है, लेकिन वो अभी भी काइंड और जेंटल है, दयालु है। और अपने मन में ईहुन सोच रहा होता है कि उसने कभी नहीं सोचा था कि वो फिर से कभी टेहुन से मिलेगा और वो भी इस तरह कि वो उसका नेक्स्ट डोर नेबर होगा।
तभी इहुन का बच्चा आता है और बोलता है पापा मैं तैयार हूँ। तो इहुन बोलता है ठीक है ठीक है, जल्दी आओ, मैं देखता हूँ कि तुम किस तरीके से तैयार हुए हो। और इहुन अपने मन में सोच रहा होता है कि 5 साल बीत गए, मैं एक टाइम पे टेउन को छोड़ के भाग गया था और अब मैं अपनी ज़िंदगी टीनू के साथ आराम से काट रहा हूँ। टीनू जो है वो इहुन और टेयू का बेबी है और इहुन अपने बच्चे को गले लगा लेता है और सोचता है कि सब कुछ आगे ठीक ही होगा। और जब इहुन अपनी कंपनी में पहुंचता है तो वहाँ उसे लोग इंट्रोड्यूस कराते हैं बोल के कि ये हमारे कंपनी का नया एम्प्लॉय है, इसका नाम टेउन है। और तभी उसका सीनियर बोलता है कि हाँ हम लोग कॉलेज में साथ ही पढ़े थे, तो अब आप लोगों को भी टेउन की देख रेख करनी होगी। दूसरा एम्प्लॉय बोलता है कि welcome टेउन। और टेउन बोलता है कि thank you, आपको भी मेरा ख्याल रखना पड़ेगा क्योंकि मैं यहाँ पर नया नया हूँ। और टेउन इतना खुश होता है कि वो अपने डेस्क पे बैठे बैठे काम करते हुए सोच रहा होता है कि मैं जल्दी से जल्दी अपना काम ख़त्म करके घर जाना चाहता हूँ, मैं ज़्यादा देर वेट नहीं कर सकता। मुझे अभी भी बिलीव नहीं हो रहा है कि इहुन जो है वो मेरा नेक्स्ट डोर नेबर है। और मैं पहली बार इहुन से तब मिला था जब मेरी फैमिली दूसरी जगह पे शिफ्ट हुई थी, और वो भी वो दिन था जब उसे मुझे अपने जेंडर के बारे में पता चला था कि मैं अल्फ़ा हूँ करके। और तभी वो बोलता है कि हाँ, टियून की माँ बोलती है कि हाँ तुम एक अल्फ़ा हो, that's right, हाँ ये सही है। और यहाँ पर ये बोलते हैं कि दुनिया में दो तरह के जेंडर होते हैं, एक आदमी और एक औरत। लेकिन इनकी दुनिया में अल्फ़ा होता है, बीटा होता है और omega होता है, जिनमें से omega एंड अल्फ़ा एक दूसरे से प्यार कर सकते हैं क्योंकि उनके फेरोमोन्स एक दूसरे को अट्रैक्ट करते हैं, उनकी खुशबू एक दूसरे को अट्रैक्ट करती है। तभी उसकी मम्मी बोलती है कि टेउन, मुझे कोई फ़र्क नहीं पता कि तुम आदमी को डेट करो या वुमेन को डेट करो, लेकिन तुम जिसको भी डेट करो तुम्हें उसके साथ अच्छे से रहना पड़ेगा। और वो जानती है कि अल्फ़ा और omega एक दूसरे से आकर्षित होते हैं। तो टेउन भी सोचता है कि हाँ ये सही है क्योंकि मेरे माँ बाप जो हैं वो एक परफेक्ट एग्जाम्पल हैं इस चीज़ का। और वो सोचता है कि ये अच्छा होता यदि वो बीटा होता तो।
लेकिन जब तुम अपने उस एज में आते हो जिस एज में उनके फेरोमोन्स रिलीज करते हैं, तो उसे ये लोग रूट बोलते हैं, जिसे रूट जो है वो अल्फा के लिए होता है और हीट जो है वो omega के लिए होता है। मतलब कि जब ये लोग को इच्छा होती है प्यार करने की या किसी के साथ प्यार बनाने की, तो वो वाले जो फीलिंग्स होते हैं इनके एक साइकिल की तरह आते और जाते रहते हैं। लेकिन ये अपने साइकिल को, अपने फीलिंग्स को दबाने के लिए एक विशेष प्रकार की दवाई लेते हैं जिससे कि अपने आप को कंट्रोल में रख सके। लेकिन वो सोचता है कि जब ये सब हुआ था तो ये सब उसके लिए बहुत अनोइंग था क्योंकि उसे इन सब की आदत नहीं थी। और वो सोचता है कि हमारे जो बाजू में रहता है वो एक बहुत ही गॉर्जियस omega है। और उसकी माँ बोलती है कि टेउन तुम ना होशियार रहना। और वो अपनी माँ को बोलता है, माँ वहाँ बाजू में जो हमारे रहता है वो इहुन है। और इहुन तभी दरवाज़ा खोल के निकलता है और बोलता है हेलो। और टिहुन जो है उस इहुन को देख के एकदम से शर्मा जाता है, उसका गाल पूरा लाल हो जाता है क्योंकि इहुन दिखने में भी काफ़ी अच्छा होता है। और तभी ट्यून की माँ इहुन को और ट्यून को मिलाती है और बोलती है कि तुम दोनों एक दूसरे से पहली बार मिल रहे हो, लेकिन मैं बता दूं कि ये हमारे नए नेबर्स हैं। और तभी इहुन बोलता है ओ तुम हो ट्यून करके, और मैं जो हूँ इनू हूँ और मुझे तुमसे मिलके खुशी हुई है। और तभी ट्यून बोलता है कि मुझे भी तुमसे खुशी हुई हुई मिलके, लेकिन उसके दिल में बहुत तेज धड़कनें धक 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 हो रही होती है। और तभी वो सोचता है कि ये अच्छा है कि मैं अल्फा हूँ। लेकिन तभी वो ये भी सोचता है कि मैंने अपना माइंड चेंज कर लिया है इहुन को देख के। इहुन टेरेस पे अकेला खड़ा होता है और स्मोक कर रहा होता है और तभी टेयुन आता है और वो पूछता है कि क्या हुआ। तो इहुन पूछता है कि आज तुम कैसे जल्दी आ गए। तो टिहुन बोलता है आज तो मेरा सिर्फ एक मॉक एग्जाम था, इससे ज़्यादा कुछ नहीं था, तो मैं जल्दी फ्री हो गया। तो इहुन बोलता है ओ मुझे अब पता चला। इहुन के हाथ में एक तरह के चोट के निशान होते हैं जो टिहुन देखता है और सोचता है कि ये ब्रूजेस कैसे उसे पड़े हैं, कहाँ से उसे ये चोट लगी है। और वो ये भी सोच रहा होता है कि जब भी वो इहुन को देखता है उसे ऐसा लगता है कि इहुन किसी डेंजर में है और वो किसी को बताना नहीं चाहता, लेकिन वो फिर भी स्माइल करता रहता है। तभी ट्यून बोलता है क्यों ना इहुन आज हम एक साथ डिनर करें। तो इहुन बोलता है क्या हम ऐसा कर सकते हैं, और ऐसा करके वो स्माइल देता है।
और तभी वो सोचता है कि मैं हमेशा से चाहता हूँ कि हम दोनों एक दूसरे के साथ रहें करके, साइड बाय साइड। और ये 7वें फ्लोर पे रहते हैं और उसे टेउन को आवाज़ सुनाई आ रही होती है। तो वो बोलता है कि तुमने अभी तक खाना, जैसे ही पहुंचता है, ये इसका फ्लैशबैक होता है ट्यून और इहुन के बीच में। जब फ्लैशबैक ख़त्म होता है तब पता चलता है कि टेउन जो है वो अपने ऑफिस से आ चुका है। वो अपनी लिफ्ट लेता है 7वें फ्लोर के लिए और जाता है। जैसे ही वो 7वें फ्लोर पे पहुंचता है वो देखता है कि बाहर इहुन और एक आदमी खड़ा है और उस आदमी के बीच में उस आदमी के गोद में इहुन का बच्चा है। और इहुन पूछ रहा होता है यदि तुमने अभी तक डिनर नहीं किया है तो क्यों ना तुम मेरे घर में आके डिनर करो। ये देख के टेहुन बड़ा सैड हो जाता है और सोचता है कि वो आदमी कौन है और कैसे वो यहाँ पर उससे मिलने आया है करके। तभी वो आदमी इहुन को बोलता है कि टीनू जो है वो बड़ा हो गया है और अब वो गोद में सो गया है। तो शायद उसने आज सारा दिन बहुत खेल खेला है डे केयर सेंटर में, जिसकी वजह से वो थक गया है, इसलिए वो सो गया है। इहुन अपने बच्चे को अपनी गोदी में लेता है और साइड की नज़रों से देखता है कि टेउन लिफ्ट के बाहर खड़ा है। तो वो पूछता है क्या तुम अपने काम से घर आ गए हो? तो वो बोलता है हाँ मैं अपने घर आ गया हूँ। तो इहुन बोलता है ठीक है फिर तुम अपने घर जाओ। तो टिहुन बोलता है कि ओके ठीक है। और ऐसा कह के इहुन जो उसके साथ में एक आदमी खड़ा है उसको बोलता है कि तुम मेरे साथ घर के अंदर आओ। और वो उसको अपने घर के अंदर ले जाता है और टिहुन भी अपने खुद के घर में जाने लगता है। वो अपने घर के अंदर आता है और अपना बैग नीचे फेंक देता है और ज़मीन पे ही बैठ जाता है और सोचने लगता है कि जब मैंने उसे देखा था तो मैं बहुत ही खुश था, और लेकिन उसके पास एक सन भी है, उसका अपना एक बेटा है, और क्या वो पहले से ही किसी और को प्यार करता है क्या, मैं क्या करूँगा करके वो बहुत उदास हो जाता है। और तभी दूसरी तरफ इहुन 2 कप कॉफ़ी बना के लाता है और बोलता है कि तुम आपको धन्यवाद टीनू को घर पहुंचाने के लिए। तो दूसरा आदमी बोलता है कि मैं अपने रास्ते से गुजर ही रहा था तो मैंने सोचा क्यों ना टीनू को मैं घर ड्रॉप करता जाऊं। इहुन बोलता है thank you उसे घर पे ड्रॉप करने के लिए।
तभी सामने बैठा हुआ आदमी पूछता है कि क्या तुम उस यंग आदमी को जानते हो जो अभी अभी आया था? तो इहुन बोलता है हाँ मैं उसे जानता हूँ, बहुत पहले से जानता हूँ। तो दूसरा आदमी बोलता है आई सी, और बोलता है ठीक है मैं अब चलता हूँ, यदि कुछ ज़रूरत की बात हो तो तुम मुझे कॉल कर लेना। इहुन भी अपने अंकल को, ये जो दूसरा आदमी है वो कोई और नहीं, वो इहुन का अंकल है, और वो बोलता है ठीक है अंकल आप जाइए, आराम से जाइए। फिर उनके जाने के बाद इहुन सोच रहा होता है कि वो कितना अकेला था और कैसे वो उसने टीहुन को छोड़ के भाग गया था और अब क्या होगा करके। और तभी उसे फ्लैशबैक याद आता है कि उसने कैसे पहली बार इहुन और टीनू दोनों के बीच में मतलब पहली बार कैसे प्यार हुआ था। और वो अपने मन में बोलता है सॉरी, और दोनों एक दूसरे को प्यार करने लगते हैं। और इसमें जो है अल्फा जब रूट पे होते हैं तो उनकी जो सेंसिटिविटी होती है वो omega के फेरोमोन से अट्रैक्ट होती है और जिसकी वजह से उन्हें बहुत ही इच्छा होती है प्यार बनाने की। वो अपने फ्लैशबैक में याद कर रहा होता है कैसे उसने और टीनू ने प्यार बनाया होता है उस रात को, और कैसे टीहुन शर्मा रहा होता है और इहुन जो है बार बार टीहुन टीहुन करके नाम पुकार रहा होता है और कहता है तुम मेरे साथ कुछ भी कर सकते हो जो तुम्हारे मन में हो। और तभी इहुन और टीहुन के बीच में वो सब होने लगता है जो एक पति पत्नी के बीच में होता है करके। और तभी ये सब होते होते इहुन भी बहुत शर्मा जाता है, दोनों एक दूसरे को किस करते हैं। और इहुन सोचता है कि टीहुन जो है वो कितना हॉट एंड हैंडसम है और कितना सुंदर है। और तभी वो अपने मन में सोचता है कि ये सब चीज़ें तो बीत चुकी हैं, लेकिन फिर भी अच्छा है कि टीहुन मेरे घर के बाजू में नया नेबर बन के आया है, लेकिन मैंने उसे कभी नहीं बताया कि मैं 5 साल पहले क्यों चला गया था उसको छोड़ के। और दूसरे दिन सवेरे उठता है टीहुन और अपने ऑफिस जाता है और अपने सीनियर को मिलता है। उसका सीनियर टीहुन को कॉफ़ी देता है। टीहुन बोलता है thank you.
और सीनियर पूछता है कि तुम्हारे जो चेहरा है बहुत ही उतरा हुआ दिख रहा है, क्या बात है, क्या तुम बीमार हो, कोई समस्या है क्या? कल तुम घर गए और आज सवेरे जब तुम ऑफिस आए तब से तुम्हारा चेहरा थोड़ा अजीब सा लग रहा है। तो टीहुन बोलता है कि बात ये है कि मैं अपने पहले प्यार से मिला, लेकिन जैसे ही मैं उससे मिला मेरा हार्ट ब्रेक हो गया क्योंकि मैंने उसे किसी और आदमी के साथ देखा। तो सीनियर बोलता है फिर क्या, आगे क्या हुआ? और सीनियर बोलता है कि तुम अपने फर्स्ट लव के कारण ही आज तक तुम अकेले रहे और नहीं तो तुम उसके साथ भी रह सकते थे, लेकिन तुमने अपना पूरा कॉलेज लाइफ सिंगल ही बिताया। तभी टीहुन बोलता है कि सीनियर मैं ज़्यादा कुछ नहीं चाहता, मैं बस इतना चाहता हूँ कि इहुन खुश रहे, उससे ज़्यादा मुझे कुछ नहीं चाहिए। मैं आज भी इहुन के बारे में ही सोचता हूँ, जब इहुन स्माइल करता है तो मुझे बहुत अच्छा लगता है। और तभी वो बताता है कि कैसे कल उसके यहाँ पर उसने किसी एक आदमी को देखा और वो ये चीज़ देख के बहुत सैड हो गया। पर मैं उन दोनों को ब्रेकअप नहीं कर सकता हूँ, क्योंकि जो ट्यून है वो सोच रहा होता है कि इवन जिस आदमी से मिला है वो उसका बॉयफ्रेंड है और जो उनका बच्चा है वो शायद उसके द्वारा ही उनका बच्चा हुआ है। तो वो सोचता है कि अब उसका कोई नंबर नहीं है, तो वो सोचता है कि मैं अब उसकी साथ तो रहूँगा लेकिन अब मैं उसके एक अच्छे दोस्त और भाई की तरह रहूँगा और उसको हमेशा प्रोटेक्शन में रखूँगा और उसके नेबर होने के कारण मैं उसकी हमेशा मदद करूँगा। तो सीनियर ये सारी बातें सुनता है, फिर बोलता है ठीक है, जैसा भी है, तुम्हें जैसा ठीक लगे, ये तुम्हारा बिजनेस है, मैं क्या बोल सकता हूँ उसमें। चलो चलते हैं, कॉफ़ी भी ख़त्म हो गई, वापस ऑफिस में चलते हैं। तभी टीहुन बोलता है कि सीनियर क्या तुम्हें कुछ पता है कि आजकल के बच्चों को क्या पसंद है, कौन से खिलौने पसंद है, मुझे क्या लेना चाहिए? क्योंकि इहुन का एक छोटा बच्चा है इसलिए वो उसके लिए खिलौना लेने की सोच रहा होता है। तो सीनियर बोलता है मुझे कुछ खास नॉलेज नहीं है। तभी टीहुन अब ऑफिस से आ रहा होता है और इहुन कहीं जा रहा होता है। वो दरवाज़ा खोलता है और देखता है कि इहुन और उसका बच्चा कहीं जा रहे हैं। तभी इहुन अपने बच्चे से बोल रहा होता है कि तुमने सारी चीज़ें ले ली हैं? तो इहुन का बच्चा बोलता है हाँ मैंने सब ले लिया है। टीहुन इहुन के पास जाके ग्रीट करता है और बोलता है हेलो। और वहीं पे इहुन भी टीहुन को रिप्लाई बैक करता है हेलो बोल के। तभी टेहुन नीचे झुकता है और वो छोटे से बच्चे को भी हेलो बोलता है और बोलता है तुम्हारा नाम टीनू है राइट करके। तो टीनू बोलता है हेलो मिस्टर।
और तभी टीहुन बोलता है क्या तुम्हें डिटेक्टिव ब्रूस पसंद है? तो टीनू बोलता है हाँ मुझे डिटेक्टिव ब्रूस पसंद है। तभी टीहुन जो है वो अपने पीछे से एक टॉय निकालता है, डिटेक्टिव ब्रूस है ये टॉय, और टीनू को देता है और बोलता है ये मैं तुम्हारे लिए लेके आया हूँ। तभी टीनू जो है अपने डैड को यानी ईहुन को देखता है और उससे आंखों ही आंखों में इशारे में परमिशन मांगता है क्या मैं वो टॉय ले सकता है। तो इहुन सोच रहा होता है मैं कुछ टीहुन से लेना नहीं चाहता, लेकिन अब ये बच्चे के लिए टॉय लेके आया तो मैं मना भी नहीं कर सकता। तो वो अपने बच्चों को बोलता है ठीक है तुम ले सकते हो, लेकिन ये पहली और आखिरी बार है, इसके बाद तुम कुछ किसी से नहीं लोगे। टीनू बहुत खुश हो जाता है और बोलता है thank you uncle. और टीनू अपने टॉय के साथ खड़ा हो जाता है दोनों के बीच में। और टीनू बोलता है ईहुन, और ईहुन बोलता है मुझे आश्चर्य है और क्या हुआ, क्या बात है। और तभी टीहुन बोलता है कि आज रात को तुम फ्री हो? ईहुन बोलता है आज थोड़ा मुश्किल हो जाएगा। और फिर ऐसे करके वो लिफ्ट में अपने बच्चे के साथ जाता है और बोलता है टीहुन हम लोग पहले चलते हैं। और टीनू जो है वो अंकल को बाय बाय करता है और टीनू भी बच्चे को बाय बाय करता है। और उसके बाद फिर उस दिन के बाद से ईहुन और टीहुन दोनों एक दूसरे को मिलने लगते हैं। ईहुन अपने बच्चे के साथ पार्क में स्कूल बैग लिए हुए वॉक कर रहा होता है और टीनू जो है पार्क में जॉगिंग करने के लिए जा रहा होता है। वो एक दूसरे को मिलते हैं और एक दूसरे का नाम पुकारते हैं। और तभी ईहुन बोलता है क्या तुम वर्कआउट कर रहे हो? तो वो बोलता है हाँ मैं वर्कआउट कर रहा हूँ और कुछ नहीं। और तभी टीहुन नीचे झुकता है और टीनू से पूछता है टीनू क्या तुम अपने डिटेक्टिव ब्रूस को भी लेके आए हो अपने साथ? तो टीनू बोलता है हाँ मैं उसे अपने साथ लेके आया हूँ, यदि मैं अपने घर छोड़ देता तो डिटेक्टिव ब्रूस घर में अकेले बोर हो जाते। तो टीहुन बोलता है मुझे तुम पे गर्व है कि तुम अपने टॉय को भी अपने साथ लेके आए हो। और तभी ईहुन अपने बच्चे के साथ दूसरी तरफ जा रहा होता है और पूछता है क्या आज तुमने स्कूल में क्या किया, क्या तुम्हें स्कूल में मज़ा आया? और तभी वो बोलता है बच्चा जब स्कूल जाता है तो वो अपने दोस्तों को बताता है कि मैं अपने एक अंकल से मिला और वो बहुत ही अच्छे स्कूल हैं और वो हमसे मिलते ही रहते हैं करके। और फिर ये सब बच्चों के पार्क में जाते हैं। इहुन बच्चों के पार्क में बैठा होता है। तभी सोच भी रहा होता है कि आजकल मैं टेउन को हर दूसरे तीसरे दिन देखता हूँ। तभी उसका बच्चा आ जाता है और बोलता है डैड।
और इहुन अपने मन में सोचा था शायद इसीलिए ऐसा है क्योंकि हम दोनों एक दूसरे के नेबर हैं। तभी इहुन देखता है कि वाकई में टेउन वहां पर आया हुआ है और बोलता है अच्छा तो तुम लोग यहाँ पर हो। और बोलता है कि मैं यहाँ से गुजर रहा था, मैंने देखा तुम लोग यहाँ बैठे हो तो मैं इसीलिए आ गया, और मुझे पहले से तुम्हारी पीठ देख के ही पता चला कि तुम कोई और नहीं, तुम इहुन ही हो। दोनों एक दूसरे के साथ खुशी खुशी मिलके बात करते हैं। और वहीं पे दूसरी तरफ ट्यून और एक लड़का, जो दोनों ही एक ही उम्र के हैं, दोनों छोटे बच्चे हैं, वो गार्डन में खेल रहे होते हैं। टीनू भागते हुए आता है और बोलता है अंकल डैड आप लोग हमारे साथ क्यों नहीं खेलते। और तभी इहुन बोलता है कि तुम्हें अपने दोस्त के साथ और खेलना नहीं है। तो टीनू बोलता है नहीं it's okay, मैं अब थोड़ी देर अंकल के साथ बैठना चाहता हूँ। और टीनू जो है दोनों के बीच में बैठता है और दोनों को प्यार से एक एक हाथ डाल के हंसने लगता है। और टीनू जो है वो इहुन को बोलता है डैड आपको पता है मेरा नाम ऑलमोस्ट अंकल के नाम से मिलता जुलता है। अंकल is टायुन, अंकल का नाम टायुन है और मेरा नाम टीनू है, कितना अच्छा लग रहा है, हम दोनों का नाम सेम है। तभी टायुन जो है एक कुकी निकालता है और टीनू को देता है। और इहुन दूसरी तरफ सोच रहा था कि हाँ दोनों का नाम क्यों नहीं सेम होगा, क्योंकि जब इहुन ने इस बच्चे को जन्म दिया होता है तो वो बोलता है कि तुम्हारा नाम आज से टीनू है, और अपने बच्चे को पूछता है कि ये नाम बिल्कुल अच्छा है ना। और वो याद करता है कि जब उसने उस बच्चे को जन्म दिया होता है तो कैसे टीनू को मिस कर रहा होता है और अपने बच्चे को देख के सोचता है कि ये बिल्कुल टीनू की तरह ही दिखाई देता है। और ये भी सोच रहा होता है कि ये बच्चा तो पैदा हो गया लेकिन अब कभी मैं टीहुन को दोबारा इस ज़िंदगी में नहीं देखूंगा करके। और तभी टीहुन स्माइल देता है अपने बच्चे को अपनी गोदी में बिठाए हुए। तभी इहुन पूछता है क्या तुम्हारे पास आज शाम को कुछ वक्त है, क्या तुम फ्री हो तो बताओ। और तभी वो बोलता है यदि तुम फ्री हो तो हम साथ में डिनर कर सकते हैं। तो बच्चा बोलता है ओके, ये तो बहुत अच्छी बात है कि मैं दोनों अंकलों के साथ डिनर करूंगा। और वहीं पे टीहुन भी तैयार हो जाता है। तभी बच्चा आता है और अपने पापा इहुन से पूछता है क्या मैं अपने डिटेक्टिव ब्रूस के साथ खेल सकता हूँ क्या। और तभी इहुन बोलता है ठीक है, तुम जाओ अपने टॉय डिटेक्टिव ब्रूस के साथ खेलो, मैं तुम्हें दूर से ही देखूंगा। तभी टीहुन आता है और इहुन को बोलता है मुझे तुम्हारी हेल्प करने दो, हम दोनों मिलके कुछ बना लेंगे तो जल्दी हो जाएगा।
तभी इहुन को उसके इतने पास खड़े रहने पे एकदम से शर्म आने लगती है और उसको उसका चेहरा पूरा लाल पड़ने लगता है और वो सोच रहा होता है कि ये कितना अजीब है। तो वो इहुन जो है फटाक से टिहुन को बोलता है तुम बाहर जाओ, तुम बाहर जाके बैठो, कोई प्रॉब्लम नहीं, मैं अकेले काम कर लूंगा, मैं फटाफट तुम्हारे लिए कॉफ़ी बना के लेके आता हूँ। और वो पूछता है तुम्हें कोल्ड कॉफ़ी चाहिए कि हॉट कॉफ़ी चाहिए? तो टिहुन बोलता है कि जैसी भी तुम्हें पसंद हो तुम वैसी बना लो इहुन, मुझे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। और तभी वो सोफे पे बैठ जाता है जाके टिहुन और सोचने लगता है कि ये जो घर है वो उसके घर से थोड़ा डिफरेंट है और सोचता है कि वो जो आदमी उस दिन उसने देखा था वो आज क्यों नहीं है यहाँ पर। और उसे ये भी लगता है कि मुझे ऐसा लगता है कि जो आदमी को उस दिन मैंने देखा था वो आदमी शायद इहुन की देखरेख करता है, लेकिन वो आदमी कहाँ गया, वो क्यों नहीं है, आखिर हो क्या रहा है। और फिर अपने मन में वो सोचता है कि ठीक है, मुझे शायद इतना कुछ नहीं सोचना चाहिए। और तभी इहुन कॉफ़ी लेके आता है और सामने रखता है और बोलता है ये बहुत गर्म है, इसे थोड़ा ठंडा होने दो। तभी इहुन पूछता है आप बताओ मुझे तुम क्या कहना चाहते थे। तो टिहुन बोलता है 5 साल पहले मैं तुमसे पूछना चाह रहा था कि तुमने सडनली तुम क्यों चले गए थे। इहुन भी सोचता है कि उसे पता था कि ये सवाल कभी ना कभी तो आएगा और वो मन में सोचता है कि मैं उसे बता तो सकता हूँ, लेकिन ये ठीक होगा कि मैं टीनू के बारे में कुछ मेंशन ना करूँ करके। वो अपने बच्चे के बारे में अभी इस वक्त उसे नहीं बताना चाहता है। तभी फ्लैशबैक में चला जाता है सब कुछ। इहुन याद करने लगता है कि क्या हुआ था। वो बेल बजाता है और अपने बाप के घर में जाता है। तभी उसके पापा बोलते हैं इहुन तुम यहाँ हो। और इहुन बोलता है कि आपने कितनी पी रखी है, आपके इतने पीने से आपके पास से सब दारू की स्मेल आ रही है। और तभी उसका बाप पूछता है कि तुम इतनी देर तक बाहर क्यों हो, तुम्हें कुछ पता भी है कि क्या हो रहा है, और तुम्हें क्या लगता है कि मैं एक जोक हूँ और तुम कैसे मेरे पे नीचे देख सकते हो। और इहुन तभी अपने मन में सोच रहा होता है कि मेरा ग्रेजुएशन होता उससे पहले ही मेरे पेरेंट्स का डिवोर्स हो चुका होता है। मेरा डिवोर्स के बाद मेरे पापा बहुत ज़्यादा दारू पीने लगते हैं और कभी-कभी मुझे मारते भी हैं, लेकिन मैं इन सब चीज़ों का बहुत यूज्ड टू हो गया होता हूँ और मुझे उस टाइम पे कुछ फ़र्क नहीं पड़ता।
करके। और जब ये सब सोच रहा होता है तो उसका फ्लैशबैक ख़त्म होता है और तभी वो उसे याद आता है कि जब वो अपने घर से बाहर निकल रहा होता है तो वो दो लोगों से मिलता है और उनको बताता है कि मैं आपके बाजू वाले घर में रहता हूँ। और ये दो नेबर कोई और नहीं, ये दो नेबर टेहुन के माता पिता ही होते हैं। और वो जाके इहुन को राइस केक देते हैं, क्योंकि इनके यहाँ एक प्रथा है कि जब भी कोई किसी के घर के बाजू में शिफ्ट होता है नया ओनर, तो वो लोग उनके यहाँ पर जाके उनको ग्रीटिंग करते हैं, हाय हेलो करते हैं और राइस केक खिलाते हैं। तभी इहुन को टीहुन की माँ देखती है और बोलती है ये मेरा बेटा टीहुन है करके, और अपने बेटे के सिर में हाथ फेरती है और बताती है कि मेरा बेटा बहुत प्यार से पला बड़ा है करके, लेकिन ये कभी कभी सिली भी होता है, तो इहुन तुम्हें इसे अच्छी चीज़ें सिखानी है। और तभी टीहुन बोलता है कि अरे मम्मी तुम कुछ भी बोलती हो, कुछ मत ऐसे बोला करो। और तभी टीहुन इहुन के घर जाता है और देखता है कि उसका घर अस्त व्यस्त है और पूछता है कि कल रात को मैंने जो आवाज़ सुनी थी वो क्या तुम्हारे पापा ने ही ये सब किया था क्या, ये इतना अस्त व्यस्त क्यों हो रखा है करके। तभी वो बोलता है कि नहीं कोई बात नहीं, मेरे पापा जो हैं वो ऐसा अधिकतर नहीं करते, लेकिन कभी कभी वो पी लेते हैं तो उनसे ऐसा हो जाता है। और तभी टीहुन की माँ आती है और इहुन को बैंडेज वगैरह कर देती है और बोलती है कि यदि तुम्हें कभी किसी चीज़ की ज़रूरत हो तुम मेरे पास आ सकते हो और तुम्हें मैं हमेशा हेल्प करने के लिए तैयार रहूँगी। इहुन बोलता है thank you, और अपने मन में सोच रहा होता है कि वो टीहुन की फैमिली के कितने क्लोज आ गया है। उसे कभी कभी ईर्ष्या भी होती है क्योंकि उसके पेरेंट्स ऐसे नहीं हैं जैसे टीहुन के पेरेंट्स हैं। तभी फ्लैशबैक में फिर चले जाते हैं और देखते हैं कि इहुन को आवाज़ लगा रहा होता है टीहुन पीछे से। और तभी इहुन पूछता है क्या टीहुन तुम अपने काम पे जाने की तैयारी कर रहे हो क्या? तो टीहुन बोलता है कि मैं तो कॉलेज जा रहा हूँ, तुम काम पे जा रहे हो क्या? तो इहुन बोलता है हाँ मैं काम पे जा रहा हूँ। और तभी इहुन पूछता है क्या आज तुम्हारा पहला दिन है कॉलेज का? तो टीहुन बोलता है हाँ मेरा पहला दिन है आज कॉलेज का। और तभी टीहुन पूछता है कि कल तुम्हारे पास टाइम है क्या, थोड़ा वीकेंड है। तो इहुन बोलता है कल मेरा मॉर्निंग शिफ्ट है पर ठीक है। और तभी टीहुन बोलता है ठीक है फिर हम लोग कल डिनर पे जाते हैं, कैसा रहेगा?
और इसी बहाने हम मेरा कॉलेज में एडमिशन को सेलिब्रेट भी कर सकते हैं। और बोलता है कि ये मेरी ट्रीट रहेगी। तो इनू बोलता है अरे तुम कैसे ट्रीट दे सकते हो, तुम तो अभी अभी ही कॉलेज ज्वाइन किए हो, तुम्हारे पास तो उतने पैसे भी नहीं होंगे और तुम्हें पैसे संभाल के भी रखना चाहिए, ज़्यादा पैसे वेस्ट नहीं करने चाहिए। तो टिहुन बोलता है नहीं नहीं it's okay, ये फाइन है, मैं सोच समझ के ही खर्च करूँगा। तो ये तय रहा, मैं कल तुम्हारे लिए डिनर खरीदूंगा, हम दोनों कल डिनर जाएंगे। और तभी टिहुन बोलता है कि मुझे तुम्हें वैसे भी कुछ बताना है। तो इहुन बोलता है ठीक है, और अब चलो चलते हैं। तो दोनों चले जाते हैं। और तभी इहुन पूछता है तुम क्या बताना चाहते थे, बताओ मुझे। तो टिहुन बोलता है अरे लेकिन वो तो मैं कल बताना चाहता था, तो मैं कल ही तुम्हें बताऊंगा, तुमको थोड़ा सब्र रखना चाहिए। और फिर ऐसा कह के टिहुन इहुन को बाय बाय करता है और बोलता है चलो फिर कल मिलते हैं। और तभी बोलता है ठीक है, रास्ते में केयरफुल जाना। और इहुन अपने मन में सोच रहा होता है कि कैसे कोई फ्रेशर स्टूडेंट मेरे लिए मील खरीद सकता है, डिनर पर मुझे इनवाइट कर सकता है, क्योंकि किसी भी फ्रेशर स्टूडेंट के पास उतने पैसे नहीं होते कि कोई किसी को डिनर दे सके। तभी इहुन को कॉल आता है और पर उसे पता चलता है कि उसके पापा का कार का एक्सीडेंट हो गया है और उस कार एक्सीडेंट में उसके पापा की डेथ हो गई है। और फिर इहुन जो है पहुंचता है अपने घर और देखता है वहाँ कोई भी नहीं है और सोच रहा होता है कि मेरे पापा कभी भी अच्छे नहीं थे, लेकिन आखिरकार वही मेरे एक फैमिली के मेंबर थे, अब मेरे पास कोई भी नहीं है, अब मैं वाकई में अकेला हो गया हूँ। और ये सब इतनी जल्दी हुआ कि मुझे कुछ भी समझने का टाइम नहीं मिला। और मेरे पापा के मरने के बाद मुझे पता चला कि उनके ऊपर इतना कर्जा था कि उस कर्जे को चुकाते हुए मुझे ये नहीं समझ में आता था कि मैं कैसे इस कर्जे को चुकाऊं। इसलिए उसने ये घर जो था जिसमें वो लोग रहते थे वो घर उसने बेचने का फैसला कर दिया था और सोचा कि वो ये घर बेच के सारा का सारा कर्जा चुका देगा और चला जाएगा। सारा सामान पैक करने के बाद वो सोचता है कि मैंने सब कुछ अपना सामान पैक कर लिया है। और फिर वो मैसेज करता है पैकर्स एंड मूवर्स को और कहता है कि मैं कल के बाद परसों वाले दिन यहाँ से चला जाऊँगा। तो दूसरी तरफ टिहुन की फैमिली सोच रही होती है कि हम इहुन को मिलने नहीं जा सके क्योंकि इतना सब कुछ जल्दी हो गया। और वो इहुन भी सोच रहा होता है कि फ्यूनरल की वजह से मैं टिहुन की फैमिली को जाके मिल नहीं सका और शायद मुझे जाने से पहले उनसे बात करनी चाहिए।
और तभी उसे याद आता है कि कैसे वो दोनों ने डिसाइड किया था कि वो दोनों डिनर करेंगे, लेकिन अब ऐसा कुछ नहीं होता और यदि वो मिलूंगा भी तो टिहुन को क्या कहूँगा करके। और अपने मन में डिसाइड करता है कि लेकिन उसने कहा था कि वो मुझे कुछ बताना चाहता है, तो कल मैं उससे पूछूंगा कि वो क्या बताना चाहता है। दूसरी तरफ वो जाता है और जाके बेल बजाता है। तभी दरवाज़ा खुलता है और इहुन बोलता है, टिहुन मुझे तुम्हें कुछ बताना है, क्या मैं अंदर आ सकता हूँ? और तभी उसे समझ में आता है कि टिहुन की जो वॉइस है वो बहुत ही होर्स हो रखी होती है और इस वॉइस में उसे समझ में नहीं आता है कि वो क्या करे।
तभी वो देखता है कि जब वो दरवाजे को नॉक करता है और अंदर जाता है तो वो देखता है कि कुछ तो प्रॉब्लम है। उसे टिहुन की एक बहुत ही होर्स आवाज़ सुनाई आ रही होती है और वो सोचता है कि क्या टिहुन के पेरेंट्स उसके साथ नहीं हैं क्या। और वो अंदर जाके पूछता है, टिहुन क्या तुम बीमार हो, टिहुन क्या हो गया तुम्हें, क्या प्रॉब्लम है, मैं अंदर आ रहा हूँ करके इहुन अंदर चला जाता है दरवाज़ा खोल के। और वो देखता है कि टिहुन का जो फेस है वो बहुत लाल हो रहा होता है और वो एक अजीब तरीके के स्मेल उसे आ रही होती है। वो फट से समझ जाता है कि जो टिहुन है वो अपने रूट पे है, यानी कि अपने ब्रीडिंग साइकिल पे है करके। और वो टिहुन इहुन को देखता है और बोलता है इहुन, तो तभी इहुन बोलता है कि सॉरी मुझे शायद अभी नहीं आना चाहिए था, मैं चला जाता हूँ। फिर वो एक मिनट के लिए रुकता है और सोचने लगता है क्या मुझे सच में जाना चाहिए। और तभी वो सोचता है कि नहीं उसे नहीं जाना चाहिए। वो वापस आता है और बोलता है, अब वो अपने मन में सोच रहा होता है कि यदि वो टिहुन के साथ एक बेबी को बनाए तो कैसा रहेगा। तभी वो जाता है और टिहुन को बोलता है टिहुन, और टिहुन देख के इहुन को बोलता है इहुन क्या हुआ। और तभी इहुन सोच रहा होता है,
और तभी इहुन सोचता है कि यदि वो टिहुन का चाइल्ड को जन्म देगा तो वो कितना सुंदर होगा और उसकी एक लविंग फैमिली होगी, क्योंकि अब उसके पास ना उसके पापा हैं ना ही उसकी मम्मी है, तो वो खुद का अपना एक बच्चा चाहता है। और वो फट से जाके टिहुन को पास जाके उसको कॉलर से पकड़ता है और वो सोचता है कि यदि मेरा और टिहुन का बच्चा होगा तो वो कितना ही अच्छा होगा करके, और वो उसको किस कर देता है। टिहुन और इहुन एक दूसरे को देखने लगते हैं और इहुन बोलता है टिहुन चिंता की कोई बात नहीं है, मैं तुम्हारी मदद कर सकता हूँ, मैं सब कुछ संभाल लूँगा करके। और इहुन का जो चेहरा है वो लाल हो जाता है ये सुन के। इहुन और टिहुन दोनों एक दूसरे को किस करते हैं। इहुन उसके गाल पे हाथ लगाता है और बोलता है चलो दूसरे कमरे में चलते हैं, और ऐसे करके वो उसे दूसरे कमरे में ले जाता है। और फिर वहाँ पर दोनों के बीच में प्यार होता है, दोनों एक दूसरे के साथ प्यार मनाते हैं। तभी ये फ्लैशबैक ख़त्म होता है और टिहुन बोलता है इहुन, और तभी इहुन बोलता है कि मुझे माफ़ करना, मैं बिना बताए चला गया, मैं क्या बताता उस समय तुम्हें। और वो उसकी आंखों में देखने लगता है और फिर वो बताता है कि मैं इसलिए चला गया था क्योंकि मैंने अपने पिताजी का कर्जा उतारना था और इसीलिए मैंने बहुत जल्दबाजी में अपना घर भेज दिया और मैं जल्दबाजी में तुम्हें बिना बताए चला गया। और तभी वो सोच रहा था कि होपफुली टिहुन इससे ज़्यादा कुछ ना पूछे, और क्योंकि मुझे नहीं पता कि यदि टिहुन कुछ ज़्यादा पूछेगा तो मैं उसे क्या बता पाऊँगा और कैसे बताऊँगा। तभी टिहुन अपना हाथ बढ़ाता है और इहुन के हाथ पे रखता है और बोलता है और कि क्या तुमने अपना सारा कर्ज चुका दिया है? तो इहुन बोलता है हाँ। और तभी अपने मन में सोच रहा होता है कि टिहुन इसके आगे भी कुछ पूछेगा क्या। और तभी टिहुन बताता है कि मैं बहुत चिंतित था ये सोच कर कि तुम अचानक कहाँ चले गए हो, और लेकिन मुझे खुशी है कि तुम ठीक हो। और इहुन बोलता है thank you, और ये भी सोचता है कि शुक्र है टिहुन ने कुछ आगे पूछा नहीं। और फिर तभी इहुन पूछता है कि टिहुन तुम कैसे थे इतने सालों तक, कैसे रहे, कैसा रहा तुम्हारा। और तभी टिहुन बताता है कि मैं ठीक था और अब मेरी जॉब भी लग गई है और मेरे सीनियर्स ने मुझे कॉलेज में बहुत मदद भी की। तो इहुन बोलता है ये तो एक अच्छी बात है। और क्या कहते हैं, टिहुन बोलता है कि मुझे खुशी है कि मैं तुमसे वापस मिल सका और ये भी मुझे अच्छा लगा कि तुम मेरे बाजू के नेबर ही हो, एकदम पुराने दिनों की तरह, और मैं तुम्हारे बिल्कुल क्लोज में रहना चाहता हूँ, बिल्कुल पुराने समय की तरह, और क्या मैं ऐसा कर सकता हूँ? वो इहुन को ये सब पूछता है। और तभी इहुन बोलता है हाँ तुम बिल्कुल रह सकते हो और तुम मेरी देखभाल भी अच्छे से करना क्योंकि अब तुम मेरे नेबर्स हो। और तभी टिहुन उठता है और बोलता है ठीक है अब मुझे घर चलना चाहिए, और डिनर के लिए उसे धन्यवाद देता है। और इहुन बोलता है तुम अपने जाते वक्त रास्ते में केयरफुल रहना। और तभी टिहुन बोलता है लेकिन मैं तो इतनी भी दूर नहीं जा रहा हूँ, तुम्हारे घर के बाजू वाला घर ही मेरा है। और तभी टीनू आता है और बोलता है बाय बाय अंकल, और बाय बाय कह देता है। और तभी बोलता है कि मैं कंफ्यूज ना हो जाऊं इसलिए मैं आपको अंकल बुला रहा हूँ। और तभी इहनू बोलता है कि ऐसे ठीक नहीं है, तुम्हें पहले परमिशन लेनी चाहिए किसी को भी अंकल बुलाने से पहले। तो टिहुन बोलता है कोई प्रॉब्लम नहीं है, उसे अंकल बुलाना है तो उसको अंकल ही बुलाने दो। और फिर वो बच्चा बोलता है, टीनू बोलता है कि अंकल आप हमें दोबारा विजिट करना।
और इहुन को टिहुन बोलता है कि आज के लिए धन्यवाद। और टिहुन बोलता है कोई प्रॉब्लम नहीं है, कोई चिंता की ज़रूरत नहीं है। और तभी इहुन पूछता है टीनू क्या तुम अपने पापा के साथ ड्राइंग करना चाहते हो? तो टीनू बोलता है हाँ ठीक है, मैं ड्राइंग करना चाहता हूँ। और फिर वो दोनों ड्राइंग करने लगते हैं। और फिर इहुन अपने बच्चे टीनू को ब्रश करवाता है, बोलता है आ करो, तो वो आ करता है और दोनों एक को उसको ब्रश कराने लगते हैं। और फिर इहुन सोच रहा होता है कि मुझे शायद टीनू के लिए क्रेयॉन्स वाले बुक्स कल खरीदने चाहिए। और तभी वो ये भी सोच रहा था कि आजकल उसे बहुत ही गर्म महसूस होता है और क्या ये इसलिए ऐसा है क्योंकि टिहुन घर के बाजू में रहता है और उसकी फीलिंग्स जो हैं उसमें वापस आ रहे हैं क्योंकि। तभी टीनू आता है और अपने पापा की गोद में चढ़ता है और बोलता है कि मुझे नींद आ रही है, क्या आप मेरे लिए स्टोरी बुक पढ़ोगे क्या? तो इहुन बोलता है क्यों नहीं, चलो चलते हैं, मैं तुम्हारे लिए स्टोरी बुक पढ़ता हूँ, आज तुम्हें कौन सी स्टोरी पढ़ना सुननी है मुझे बताओ। और फिर वो अपने बच्चे को स्टोरी सुनाता है और उसका बच्चा स्टोरी सुनते सुनते सो जाता है। इहुन अपने बच्चे को माथे पर एक किस देता है और गुड नाइट कहता है और सोचता है कि फाइनली टीनू सो गया है। और वहाँ से निकलता है और बाथरूम में जाता है और सोचता है कि ये इतना अजीब क्यों लग रहा है, मेरा पूरा शरीर गर्म हो रहा है, क्या प्रॉब्लम है, क्या मेरा हीट साइकिल वापस आ गया है क्या? बट अभी इतनी जल्दी कैसे आ सकता है? टीनू के जन्म के बाद तो मेरा हीट साइकिल रेगुलर हो गया था और ठीक हो गया था, तो क्या ये इसलिए है क्योंकि मैं टीयून को मिला हूँ करके। और फिर वो ये भी सोचता है कि उसके पास इनहिबिटर्स नहीं है, मतलब उसकी दवाइयाँ नहीं है, तो अब वो क्या करेगा, कैसे करेगा। तभी वो अपने आप को ही किसी तरह सोचता है कि मैं क्या करूँ क्या नहीं करूँ। तो वो सोचता है कि मैं अपने आप से खुद ही प्यार करूँगा तो शायद मेरा ये प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। और फिर वो अपना हाथ अपने पैंट की तरफ बढ़ाता है और धीरे धीरे अपने शरीर को सहलाने लगता है। काफ़ी देर अपने शरीर को सहलाने के बाद भी उसको जो है आराम नहीं मिलता। वो सोचता है अब वो क्या करे, ये सब कुछ काम नहीं कर रहा है और इस सब से कुछ उसका होगा भी नहीं करके। तब दूसरी तरफ इहुन को बड़ी प्रॉब्लम हो रही होती है क्योंकि वो चाहे अपने आप को कितना भी सहला ले लेकिन उसका जो हीट साइकिल है उससे उसको आराम ही नहीं मिल रहा होता है।
और वो बहुत कोशिश करता है कि वो किसी तरह अपने आप को अच्छा महसूस करा सके। और तभी वो टीहुन के बारे में सोचना चालू कर देता है कि कैसे उसके और टीहुन के बीच में प्यार हुआ, उन दोनों ने कैसे प्यार किया। और फिर साथ ही वो ये भी सोच रहा होता है कि उसे ये सब कुछ नहीं सोचना चाहिए। उसे सब कुछ याद आ रहा होता है कि कैसे उसे टीहुन के साथ प्यार बनाने में कंफर्टेबल होता है, उसे कितना अच्छा लगता है और उसे कितना अच्छा फील हो रहा होता है उस टाइम पे। उसकी सारी फ्लैशबैक मेमोरीज आ रही होती है। और तभी उसे ये भी याद आता है कि टीहुन ने उससे एक बार पूछा था कि इहुन क्या तुम मुझे पसंद करते हो। और फिर वो ये सब सोचते हुए अपने आप को और सहलाने की कोशिश करता है, लेकिन फिर भी उसे आराम नहीं मिलता और वो सोचता है कि वो शायद अब पागल हो जाएगा। और वो सोचता है कि अब शायद उसे टीहुन को भी ज़्यादा नहीं देखना चाहिए, क्योंकि यदि वो उसे देखेगा तो उसे ये सारे फीलिंग्स बार बार आएंगे और फिर वो क्या करेगा इन सब फीलिंग्स का। और दूसरी तरफ टीहुन को भी यही सारे फीलिंग्स होने लगते हैं। वो अपने रुत साइकिल पे होता है, मतलब उसे भी प्यार वाले फेरोमोन्स जो हैं वो बाहर निकल रहे होते हैं उसके शरीर से। उसका भी शरीर बहुत गर्म हो रहा होता है और वो सोच रहा होता है कि उसे अपना इनहिबिटर यानी उसको भी उसकी दवाई लेनी चाहिए, लेकिन उसे याद नहीं आ रहा होता है कि उसने कहाँ रख दिया है। पर उसे फिर भी याद आता है और वो एक दवाई को खा लेता है और खाने के बाद सोचता है कि अब ठीक है, अब मुझे थोड़ा सा अच्छा महसूस हो रहा है। और फिर वो भी इमेजिन करने लगता है इहुन को कि कैसे वो लोग पहले साथ में थे और कैसे एक दूसरे से दूर हो गए। और ये भी सोचता है कि ये ठीक है, जब तक मैं दवाई खाता रहूँगा तब तक कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। दूसरे दिन स्कूल बस का आने का टाइम हो जाता है और टीनू जो है स्कूल बस में चढ़ जाता है और अपने पापा को बोलता है, पापा मैं आपको बाद में मिलता हूँ। और तभी इहुन टीचर को बोलता है कि टीचर आप टीनू का थोड़ा अच्छा ध्यान रखना। और टीचर उत्तर देती है कि हाँ हाँ कोई बात नहीं इहुन, मैं उसका बहुत अच्छे तरीके से ध्यान रखूँगा। तभी टीहुन भी आता है क्योंकि वो ऑफिस जा रहा होता है, तो दोनों एक दूसरे को मिलते हैं और एक दूसरे को हेलो कहते हैं। और तभी वो पूछता है मैंने तुम्हें देखा, टीहुन बोलता है कि मैंने तुम्हें देखा टीनू को स्कूल बस में भेजते हुए, क्या तुम उसे डे केयर भेज रहे होते हो। और तभी इहुन सोच रहा होता है कि मुझे विश्वास नहीं होता कि मैं टीहुन से बात कर रहा हूँ इस वक्त, जबकि मेरा हीट साइकिल अभी तक पूरा हुआ भी नहीं है, और यदि इस तरह मैं बात करता रहा तो मुझे फिर से वो वाले फीलिंग्स आएंगे जहाँ मैं प्यार बनाना चाहता हूँ। उसका दिल बहुत ज़ोर ज़ोर से धड़कने लगता है और वो सोचता है कि ये अच्छा है कि मैंने आज अपने दवाई को खरीद लिया और अब मैं आज अपनी दवाई खा सकता हूँ।
और तभी उसे ऐसा लगता है कि उसे टिहुन की आंखों में नहीं देखना चाहिए, क्योंकि कल रात जो भी उसने किया टिहुन को इमेजिन करते हुए अपने खुद के साथ, उसकी वजह से उसे बहुत गिल्टी फील हो रहा होता है। और तभी वो जाने लगता है। तभी टिहुन बोलता है कि रुको इहुन, एक सेकेंड रुको। और ऐसा करके वो टिहुन के गालों पे हाथ लगाता है और जो उसके बाल में से कुछ निकालता है और इहुन का जो है पूरा चेहरा लाल हो जाता है। और तभी बोलता है तुम क्या कर रहे हो? तो टिहुन बताता है अरे तुम्हारे बालों में राइस का एक टुकड़ा लगा हुआ था तो मैं वही निकाल रहा था। तो इहुन बोलता है अरे ये जब टीनू खाता है खाना तो वो बहुत ही मैसी होता है, वो इधर उधर खाना बिखेर देता है, इसीलिए उसका ही बिखरा हुआ राइस मेरे बाल में भी लग गया होगा। और ये बात करके दोनों हंसते हैं और फिर आगे निकलते हैं। और वो बोलता है कि ठीक है तुम ऑफिस जाओ, मैं तुम्हें बाद में देखता हूँ करके। और फिर टिहुन अपना ऑफिस के लिए निकल जाता है और इहुन वहाँ खड़ा रहता है और सोचता है कि अब वो क्या करे। तभी वो बोलता है, देखता है कि टेहुन की मम्मी सारा ग्रॉसरी का सामान लेके आ रही होती है और वो अब एक दूसरे के नेबर ही हैं, तो वो उसकी मम्मी को ग्रॉसरी का सामान लाने में हेल्प करता है। और फिर देखता है कि वो लोग घर पहुंच गए हैं और फटाफट वो किचन में सारा सामान रख देते हैं। और उसे याद आता है कि कैसे टिहुन उसे उस टाइम पे भी देख के शर्मा गया था। और फिर वो फटाक से जाता है और अपने कपड़े बदल लेता है। और उसकी माँ बोलती है देखो इसे, ये कितना शर्मा रहा है। और यून सोचता है कि मुझे शायद उसे बता देना चाहिए था कि मैं आज उसके घर आ रहा हूँ। तो उसकी माँ बोलती है कि नहीं कोई प्रॉब्लम नहीं है, it's okay. और फिर वो सोचता है कि जैसे पिछली बार वो उसका नेबर था, इस बार भी वो इसका नेबर है, 5 साल के बाद भी वो दोनों एक दूसरे के नेबर्स ही हैं करके। और तभी यून सोचता है कि उसे अब शायद दवाइयाँ हर हफ्ते ही खानी चाहिए, तो ये सारे प्रॉब्लम्स नहीं होंगे उसके साथ और वो आराम से टाइम काट सकेगा। और तभी वो इहुन बोलता है कि तुम यहाँ कैसे आए। और जिस दिन से उन्होंने लास्ट डिनर किया था साथ में, तब से टिहुन इहुन के घर में अधिकतर जाने लग गया था। टिहुन जाता है और बोलता है हेलो इहुन, और तभी इहुन बोलता है कि मैं तुम्हें वीकेंड पे डिनर के लिए बुलाने आया था, लेकिन हो सकता है तुम जॉब से इतना बिजी हो कि शायद तुम वीकेंड पे रेस्ट करना मांगो। तो टिहुन बोलता है नहीं, it's okay, कोई प्रॉब्लम नहीं है। और फिर उसके बाद टिहुन इहुन के घर चला जाता है और वहाँ वो बैठ के बातें करते हैं। हाँ, और टिहुन पूछता है क्या तुमने यूनिवर्सिटी ज्वाइन कर ली? तो इहुन बोलता है कि हाँ, मैंने यूनिवर्सिटी ज्वाइन करी है और मैं टीनू को डे केयर सेंटर में भेजने के बाद ही अपना जो यूनिवर्सिटी है उसको अटेंड करता हूँ और काम फिर बाद में इसको डे केयर से भेजने के बाद अपने यूनिवर्सिटी में जाके पढ़ाई वढ़ाई करता हूँ। और ये थोड़ा शर्मनाक की बात है कि अब इस एज में आके मैं यूनिवर्सिटी मतलब जा रहा हूँ करके। तो ट्यून बोलता है नहीं, इसमें कोई शर्मनाक की बात नहीं है, कभी भी तुम अपना एजुकेशन पूरा कर सकते हो। और ये भी कहा गया है कि जब भी कोई काम करो वो कभी काम लेट नहीं होता। और फिर वो बोलता है कि तुम्हारा एज भी तो सेम ही है मेरे तरह, यदि हम दोनों एक साथ कॉलेज जाते तो कितना अच्छा होता करके। और तभी टिहुन बोलता है कि यदि तुम्हें कभी कोई बहुत बिजी हो, कोई काम हो, कॉलेज जाना हो और डे केयर में उसे नहीं छोड़ सकते तो तुम टिहुन को मेरे पास छोड़ सकते हो, मैं उसका ध्यान रख लूँगा, मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं होगा। और फिर वो बोलता है कि इहुन क्या कर रहा है करके, इहुन तुम क्या कर रहे हो? तो इहुन बताता है कि कुछ खास नहीं, मैं अभी टीनू को सुला के आया हूँ, वो अभी सो रहा है। तो दोनों एक दूसरे के साथ बैठ के थोड़ी देर बात करने लगते हैं और वो बताता है कि उसका होमवर्क उसने कराया है करके। तो और तभी इहुन बोलता है कि तुम्हें नहीं लगता कि टीनू तुम्हें कुछ ज़्यादा ही पसंद करता है? तो टीनू बोलता है कि हाँ। टीहुन बोलता है कि टीनू जो है वो बहुत क्यूट है, इसलिए मैं भी उसे बहुत पसंद करता हूँ। और तभी वो बताता है कि मेरे पास बहुत ज़्यादा फ्रेंड्स नहीं हैं, इसलिए मैं वीकेंड पे भी फ्री हूँ। और वो बोलता है कि ठीक है, फिर नेक्स्ट वीकेंड पे मैं तुम्हारे लिए मील बनाऊंगा। तभी टीनू उठ जाता है और पूछता है पापा आप किधर हो? और तभी इहुन बोलता है कि शायद टीनू उठ गया है, मैं उसे देख के आता हूँ। और वो बोलता है टीनू को कि तुम मेरा इंतज़ार करो, मैं अभी आया। और टीनू वहाँ से पूछता है कि पापा कौन है बाहर, क्या अंकल यून आए हुए हैं क्या? तो यून बोलता है हाँ अंकल यून आए हैं, तुम एक काम करो पहले अपने कपड़े बदल लो, उसके बाद फिर हम बाहर जाएंगे।
और वहीं पे टीहुन सोच रहा होता है कि अभी ग्रुप प्रोजेक्ट चालू हो जाएगा तो जो इहुन है वो अपने क्लास के लोगों के साथ बिजी हो जाएगा और वो अपने क्लास के लोगों से रोज ही मिलेगा। और उसे ये सोच के बड़ी ईर्ष्या हो रही होती है क्योंकि उसे लगता है कि फिर इहुन को वो खुद कम देख पाएगा। मैं भी तो यूनिवर्सिटी में था, यदि हम दोनों उस टाइम पे एक साथ होते तो शायद कुछ बात और ही होती, हम दोनों कितना खुश होते। और फिर उसके बाद तभी ट्यून आ जाता है और बोलता है अंकल यून आप कैसे हो। और तभी वो देख रहा होता है कि ट्यून अपने आप को चाटा मार रहा होता है, क्योंकि ट्यून को अपने आप को वो मतलब ऐसे जो थॉट्स उसके दिमाग में आ रहे होते हैं उससे वो अपने आप को जगाने के लिए अपने आप को चाटा मारता है। तभी वो टीनू देख लेता है, बोलता है अंकल आप अपने आप को चाटा क्यों मार रहे हैं? तो बताता है अरे कुछ नहीं, यहाँ पर एक मच्छर था तो मैं उसे मार रहा था। तो ह्यून बोलता है ओ thank God तुमने उस मच्छर को मार दिया, तो ये एक अच्छी बात है। और तभी टीनू बोलता है कि तुमको जो भी काम करना है तुम करो इहुन, मैं टीनू को देखूंगा करके। और यदि कुछ भी ज़रूरत हो, इहुन बोलता है यदि तुम्हें फिर भी कुछ भी ज़रूरत हो तो तुम मुझे बुला लेना, मैं दूसरे ही कमरे में काम कर रहा हूँ। और इहुन दूसरे कमरे में जाने से पहले बोलता है कि टीनू अंकल को ज़्यादा परेशान मत करना और अंकल के साथ ही रहना। तो टीनू बोलता है ओके। और टीहुन फिर पूछता है टीनू से कि हमें क्या करना चाहिए, तुम क्या करना चाहते हो? तो टीनू बोलता है कि अंकल क्या आप रेनबो हीरोज को जानते हो? और उसकी आंखें बड़ी चमक रही होती हैं और बहुत बहुत खुश हो रहा होता है रेनबो हीरोज के बारे में पूछ के। तो दोनों रेनबो हीरोज वाला गेम खेलने लगते हैं। टीनू और टीहुन दोनों एक दूसरे के साथ गेम्स खेलने में इतने बिजी होते हैं कि पूछो मत। और फिर उसके बाद टीहुन सोच रहा होता है कि एक ही गेम को आज उसने 10 बार खेला है लेकिन फिर भी वो थका नहीं है। और ये भी सोच रहा होता है कि बच्चों में कितना स्टेमिना होता है। तभी दरवाज़ा खुलता है और दोनों उस दरवाजे को देखते हैं। टीनू बोलता है डैड, और तभी टीहुन सोच रहा होता है कि चलो कम से कम इहुन वापस आ गया तो अब उसके जान में जाना ही, अब उसे और नहीं खेलना पड़ेगा क्योंकि वो थक चुका होता है। और तभी इहुन बोलता है कि अब चलो भी बस करो, खेलना बंद करो, क्या तुमने अपना होमवर्क फिनिश करा? और तभी टीनू बोलता है कि हाँ मैंने अपना होमवर्क अंकल यून के साथ फिनिश कर लिया। और तब वो पूछता है कि तुम्हें अंकल यून के साथ खेलने में मज़ा आया? तो टीनू बोलता है हाँ मुझे अंकल यून के साथ रेनबो हॉरस खेलने में बहुत मज़ा आया और मैंने बहुत सारे लोगों को भी डिफीट किया गेम में।
और तभी इहुन बोलता है कि टीनू तुमने बहुत ही अच्छा काम किया जो आज तुम टीनू के साथ खेले। और फिर बोलता है तुम लोग यहाँ बैठो, मैं फटाफट फ्राइड राइस बनाता हूँ जिससे कि तुम लोग कुछ खाना खा सको और मैं फटाफट बना लूँगा ये। तो टीनू बोलता है ठीक है तुम बनाओ, लेकिन इहुन मैं ज़रा तुम्हारा बाथरूम यूज़ करना चाह रहा हूँ, क्या मैं तुम्हारा बाथरूम यूज़ कर लूँ? जैसे ही वो बाथरूम में जाता है वहाँ पर देखता है कि वहाँ दो ब्रश हैं और वो सोच रहा होता है, टीहुन सोच रहा होता है कि दो ही ब्रश क्यों हैं इस घर में, वो एक आदमी भी तो मैंने उसे दिन देखा था, उस आदमी का ब्रश क्यों नहीं है, और इस बार तो वीकेंड भी है, तो इहुन को मेरी ज़रूरत क्यों पड़ी, जब वो आदमी था तो इहुन उस आदमी के साथ में क्यों नहीं है। क्योंकि टीहुन को लगता है कि वो जो आदमी उस दिन उसने इहुन के घर में देखा था वो शायद उसका बॉयफ्रेंड है, लेकिन ऐसा होता नहीं है क्योंकि वो जो आदमी उस दिन उसने देखा था वो इहुन का अंकल होता है। लेकिन टीहुन को ये बात नहीं पता है और टीहुन अभी तक इमेजिन कर रहा है कि वो शायद टीनू का फादर है और इहुन का बॉयफ्रेंड है। तो उन लोगों ने फिश श्रिम्प राइस बनाए होते हैं और खा रहे होते हैं। श्रिम्प राइस जो है वो टीहुन का फेवरेट राइस होता है, इसलिए इहुन बनाता है। और फिर दोनों खाना खाने के बाद एक दूसरे को thank you कहते हैं और इसी के साथ अपने अपने घर चले जाते हैं क्योंकि रात बहुत हो चुकी होती है। दूसरे दिन टीहुन अपने ऑफिस जाता है और शाम तक काम करता है और जैसे ही उसका काम खत्म होने वाला होता है वो ये सोचने लगता है, इहुन के बारे में सोच रहा होता है कि हम कितना छोटे से मोहल्ले में रहते हैं और हम एक दूसरे के नेबर्स हैं, तो हम एक दूसरे को अधिकतर रोज ही देखते रहते हैं। तभी टीहुन का सीनियर उसे बुलाता है, बोलता है इधर आओ, और उसे अपने टैबलेट पे कुछ दिखाता है काम के सिलसिले में। और फिर टीहुन सोचता है कि ये सारा काम करके मैं जल्दी से घर जा सकता हूँ। तभी उसके फ़ोन पे कॉल आता है इहुन का। वो देखता है कि इहुन ने उसे कॉल किया और वो पूछता है क्या हुआ इहुन। तो इहुन बहुत घबराया हुआ होता है और बोलता है मैं क्या करूँ, कैसे करूँ, कहाँ देखूँ। तो टीहुन बोलता है क्या हुआ इहुन, क्या हो गया, ठीक से बोलो। और टीहुन को लग रहा होता है कि इहुन फ़ोन पे रो भी रहा है। तो इहुन बताता है कि वो टीनू को ढूंढ नहीं पा रहा है, टीनू कहीं खो गया है। और तभी टेहुन बोलता है कि क्या हुआ टीनू को, मुझे जल्दी बताओ क्या प्रॉब्लम है, क्यों ऐसा बोल रहे हो करके। तब वो बताता है कि मैंने सब जगह देख लिया लेकिन मैं टीनू को नहीं कहीं पे भी ढूंढ पा रहा हूँ, मैं क्या करूँ, मुझे समझ में नहीं आ रहा है। तो फटाफट टीहुन जो है अपना काम ख़त्म करता है और इहुन की तरफ जल्दी जल्दी भाग के जाता है। जब वो पहुंचता है तो इहुन टेहुन को देखता है और टेहुन पूछता है कि क्या हुआ, कैसे हुआ, तुम्हें क्यों नहीं मिल रहा है। तो इहुन बताता है कि इस वक्त तक टीनू को घर आ जाना चाहिए, लेकिन वो घर नहीं आ रहा है और उसका फ़ोन भी वो नहीं उठा रहा है, पता नहीं वो कहाँ चला गया है, मैं उसे नहीं ढूंढ पा रहा हूँ। ये कहते कहते वो इहुन रो रहा होता है और टीहुन फिर उसे अपने गले लगाता है। वो देखता है कि उनका सारा बदन जो है रोने से कांप रहा होता है और फिर वो बोलता है कि मुझे टीहुन अपने मन में सोचता है कि एटलीस्ट उसे काम होना चाहिए, नहीं तो कैसे ये स्थिति संभलेगी। और फिर वो जोर से इहुन को अपने गले लगा लेता है और बोलता है ऐसे ही खड़े रहो और थोड़ा सा डीप ब्रीथ लो, तुम्हें अच्छा लगेगा। और तभी इहुन ऊपर देखता है और बोलता है टीहुन, और टीहुन बोलता है क्या अब तुम्हें थोड़ा सा काम महसूस हो रहा है? तब वो इहुन बोलता है हाँ अब मैं थोड़ा काम हूँ। और फिर वो उसे धीरे धीरे बताने लगता है कि कैसे हुआ, क्या हुआ करके। और अपने मन में सोचता है वो कितना बुद्धू है कि कुछ भी होता नहीं है कि उसने बिना कुछ सोचे समझे ट्यून को फ़ोन कर दिया। और वो बोलता है कि सॉरी ट्यून, मैं बहुत ही घबरा गया था, इसलिए मैंने तुम्हें ऐसे जल्दबाजी में फ़ोन कर दिया। तभी ट्यून बोलता है कि क्यों ना हम पुलिस में कंप्लेन करें। तो इहुन बोलता है लेकिन अभी तो 24 आवर्स भी नहीं हुए हैं, कोई पुलिस रिपोर्ट क्यों करेगा। तो फिर इहुन बताता है कि मैंने डे केयर में भी फ़ोन किया था और उन्होंने कहा कि उन्होंने पूरा चेक कर लिया है, लेकिन टीनू डे केयर में भी नहीं है। और इसी बात को लेके इहुन बहुत परेशान हो रहा होता है कि अब क्या होगा। तो टीनू बोलता है लेकिन कुछ भी हो हमें पुलिस में रिपोर्ट करना चाहिए और एक घंटा वैसे भी हो चुका है और शायद हमें कुछ मदद मिल सके। तो ये लोग डिसाइड करते हैं और पुलिस में रिपोर्ट भी कर देते हैं। जाके वो पुलिस में रिपोर्ट कराते हैं और यहाँ पर ट्यून दूसरी तरफ ढूंढने लगता है कि और भी कोशिश कर रहे वो टीनू को ढूंढने के लिए। और इनू सोच रहा होता है कि वाकई में टीहुन जो है अब बड़ा हो गया है, उम्र में वो मेरे से छोटा है लेकिन फिर भी अब वो बहुत Mature हो चुका है। और दूसरी तरफ टीहुन जो है वो टीनू को आवाज़ लगा रहा होता है कि टीनू टीनू तुम कहाँ हो। और वो दूसरी जगहों पे जाता है और दूसरी जगहों पे भी लोगों से पूछताछ करता है कि आपने कहीं देखा है क्या एक छोटे बच्चे को करके। और फिर वो पुलिस स्टेशन में भी जाता है और वहाँ जाके रिपोर्ट लगाता है, लिखाता है कि ऐसी ऐसी बात है, हमारा बच्चा मिल नहीं रहा है, हमें हेल्प करें। और तभी वो सोच रहा है कि क्या सचमुच कुछ घटना घट गई है, क्या सचमुच टीनू के साथ कुछ हो गया है क्या। तभी इहुन का कॉल आता है और इहुन बताता है कि उसे टीनू मिल गया है। तो फिर वो बताता है कि मुझे एक चाइल्ड के फादर से फ़ोन आया और उन्होंने बताया कि टीनू जो है उनके साथ गलती से उनके घर चला गया था, लेकिन अब वो मिल गया है। उन्होंने रेडियो में कंप्लेन को सुना और पुलिस वाले टीनू को लेके आए हैं। और तभी टेहुन जो है वो भागता हुआ जाता है और वहाँ जाके देखता है। तभी टीनू जो है वो देखता है कि अंकल यून आ गए हैं, तो वो अंकल यून करके पुकारता है और टीयून जो है वो टीनू को अपनी गोद में उठा लेता है और दोनों फिर हंसने लगते हैं। पुलिस वाले भी बोलते हैं कि ठीक है, अब हमारा काम खत्म हो गया, और वो चले जाते हैं। और तभी यून बोलता है कि thank you Tinu ने आज बहुत मदद करी मेरी, नहीं तो मुझे पता ही नहीं था कि मैं क्या करता। तो टीयून बोलता है कि क्या हुआ, तो यून बोलता है कि कुछ खास नहीं, आज स्कूल में डे केयर वालों ने गलती से हमारे बच्चे को किसी और पेरेंट्स के घर में भेज दिया था। वो तो अच्छा है कि सिक्योरिटी ऑफिस ने नोटिफाई कर दिया, तो उन लोगों ने बच्चे को वापस भेज दिया, क्योंकि जो पेरेंट्स ले गए थे उन्होंने पूछा टीनू से कि क्या उसके पापा को पता है क्या, टीनू तुम्हारे पापा को पता है कि तुम हमारे घर पे हो। जब टीनू ने कहा उन्हें नहीं पता, तो वो जो लड़के के पेरेंट्स उसको ले गए थे उन्होंने किसी तरह पे अप्रोच किया उनको और टीनू को किसी तरह उनके पास पहुंचाया। तो जब इहुन अपने बच्चे को वापस लौटता हुआ देखता है तो वो बहुत खुश हो जाता है और रोने लगता है। तभी टीनू पूछता है कि क्या हो गया पापा, आप रो क्यों रहे हो? तो इहुन बोलता है कुछ नहीं हुआ बेटा, मैंने बस तुम्हें बहुत मिस किया, इसलिए मैं तो रोने लग गया करके। इस तरह आज का दिन उनका ख़त्म होता है और ये सब एक मिसअंडरस्टैंडिंग होती है करके। और तभी दोनों घर पहुंचते हैं और इहुन पूछता है कि तुम मेरे साथ घर के अंदर आना चाहते हो? तो टीहुन बोलता है नहीं, it's okay, मैं थोड़ा थक गया हूँ, मैं थोड़ा रेस्ट लेना चाहता हूँ। तो इहुन को थोड़ा सा आश्चर्य होता है क्योंकि उसे पहली बार टीहुन ने ना कहा होता है। और फिर उसके बाद इहुन कहता है ठीक है टेहुन तुम घर जाओ और रेस्ट लो। और इसी तरह इहुन भी अपने घर में आता है और सोचता है कि टीहुन ने उसे रिजेक्ट कर दिया, क्या वो उससे नाराज़ है क्या। और तभी टेहुन अपने घर में अपना कोट उतार रहा था और वो सोचता है कि मैं वाकई में इहुन के साथ रहना चाहता था, लेकिन मैं कैसे उसके साथ रहूं, उसके दिल में कोई और है और मैं उसे अपनी तरफ खींच रहा हूँ और ये ठीक नहीं होगा ऐसा करना। और वो ये भी सोच रहा होता है कि जब वो आदमी उसके घर में आया था तो और उस आदमी से इहुन का एक बच्चा भी है, तो फिर उसने आज उसे क्यों कॉल किया? ऐसी प्रॉब्लम में तो उसे अपने बॉयफ्रेंड को कॉल करना चाहिए था। बॉयफ्रेंड को कॉल करने की जगह उसने मुझे कॉल किया, और ऐसा क्यों हुआ? क्या है उसका उसके साथ रिलेशनशिप? क्या ऐसा नहीं था कि आज वीकेंड है तो उस आदमी को इहुन के साथ और वो बच्चे के साथ में दिन गुजारना चाहिए था? ये सोचते सोचते वो सो जाता है। दूसरा दिन होता है और वो फिर ऑफिस चला जाता है। तभी उसका सीनियर टीहुन को देख रहा होता है और वो बोलता है कि मुझे तुमसे कुछ बात करनी है और चलो चलते हैं कुछ खाते हैं। तो दोनों सीनियर और टीहुन जो है दोनों बाहर जाते हैं और वहाँ जाके एक दूसरे से बात करते हैं। तभी टीहुन बताता है कि वो इहुन के बहुत ही ज़्यादा क्लोज आ गया है और उसके सन के भी क्लोज आ गया है, और मैं हमेशा काम करने के बाद जल्दी से जल्दी घर जाने की कोशिश करता हूँ और ऑफ कोर्स मैं बच्चे के साथ उसके टॉयज़ के साथ भी खेलता हूँ, पर ये सब थोड़ा कंफ्यूजिंग है। कल के बारे में जो कुछ होता है वो सब अपने सीनियर को बताता है और बोलता है कि पता नहीं क्यों मुझे ये सब अजीब लग रहा है। जब टीनू के पापा हैं इस दुनिया में तो फिर इहुन मुझसे क्यों मदद मांग रहा है? तो सीनियर भी सोच रहा होता है कि क्या हो सकता है। और तभी टीहुन बोलता है कि मुझे ऐसा लगता है कि जो इहुन का पार्टनर है वो थोड़ा अजीब है, वो उन लोगों के साथ ना रह के पता नहीं सारा दिन कहाँ रहता है और कभी मैंने उसे वीकेंड पे भी उनके साथ नहीं देखा होता है करके। और क्या सारी ज़िंदगी उन ऐसे इंसान के साथ रहेगा जो उसकी परवाह भी नहीं करता है, और पता नहीं ये सब क्या हो रहा है। तभी सीनियर बोलता है तुम काम डाउन हो जाओ, तुम्हें इतना ज़्यादा चिंता करने की ज़रूरत नहीं है, कुछ ना कुछ सॉल्यूशन निकल जाएगा। तो वो भी सोचता है कि ठीक है, कुछ ना कुछ सॉल्यूशन निकल जाएगा। उसके बाद सारा दिन निकल जाता है और वो सोचता है कि यदि इहुन हैप्पी है तो मैं भी हैप्पी हूँ। और फिर ये भी सोचता है कि मुझे लगता था कि यदि मैं इहुन के आसपास रहूँगा तो मुझे ज़्यादा अच्छा लगेगा, तो मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं होगी, और लेकिन मैं इससे ज़्यादा चाहता हूँ, मैं इहुन को चाहता हूँ, मैं चाहता हूँ कि वो बस मेरे साथ ही रहे। और फिर उसके बाद दोनों सीनियर और टीहुन एक दूसरे को बाय बाय कहते हैं और अपने अपने काम पे लग जाते हैं। काम करने के बाद दूसरी ओर दिखाई देता है कि इहुन भी अपना पढ़ाई कर रहा होता है क्योंकि वो यूनिवर्सिटी में है, और फिर वो अपने बच्चे को डे केयर में भी छोड़ के आया होता है। और तब क्या कहते हैं, टीनू का फ़ोन आता है कि डैड क्या आज हम अपने दादा दादी के यहाँ पर जाएंगे क्या, और उन्होंने पॉर्क कटलेट बनाए हैं तो क्या हम वहाँ जाके खाएंगे, वो मेरा फेवरेट फूड है। तो इहुन बोलता है ठीक है हम जाएंगे। जब वो दोनों दादा दादा दादी के पास में होते हैं और फिर जो इहुन है उसने पहले ही अपने बच्चे को चूंकि दादा दादी के पास छोड़ रखा होता है तो वो बोलता है ठीक है आज मैं भी यूनिवर्सिटी के बाद दादा दादी के घर में आऊँगा करके। और बच्चे को दादा दादी बहुत प्यार से गोद में लेते हैं, बोलते हैं हमने तुम्हें मिस किया। और इहुन को भी बोलते हैं कि हमने तुम्हें मिस किया फ़ोन पे। और टीनू बोलता है I love you dad, और इहुन बोलता है I love you too Tinu करके। टीनू और इनके बीच की बात ख़त्म हो जाती है। और दूसरी तरफ टीयून अपने सीनियर के साथ आज बाहर जाता है ड्रिंक्स पे। उसका दिल थोड़ा हल्का हो जाता है बाहर जाके, क्योंकि वो दोनों पी रहे होते हैं और बहुत दिनों के बाद वो किसी और से मिला होता है। और तभी टीहुन बताता है कि उसे लगता था कि यदि वो उनके आसपास रहेगा तो उतना ही इनफ होगा, लेकिन धीरे धीरे उसे ऐसा लगने लगा कि सिर्फ पास रहने से काम नहीं चलेगा, उसे और भी कुछ ज़्यादा चाहिए। और फिर इसी के साथ दोनों का खाना पीना होता है, दोनों ड्रिंक्स करते हैं और फिर रात हो जाती है और सीनियर और ट्यून अपने अपने घर जाने के लिए तैयार हो जाते हैं। तभी ट्यून देखता है कि वहाँ पर एक वही आदमी उसे वापस दिखाई देता है, लेकिन इस बार वो आदमी एक औरत के साथ होता है और उसे समझ में नहीं आ रहा होता है कि ये आदमी के पास एक औरत क्यों है। यदि ये इहुन के साथ है तो ये आदमी उस औरत के साथ क्या कर रहा है, क्या उसे इहुन के साथ नहीं होना चाहिए, क्या उसे इहुन का ख्याल नहीं रखना चाहिए करके। और तभी वो सोच रहा होता है कि क्या वह उसके पास जाके बात करे, क्योंकि वो दोनों वो आदमी और औरत एक दूसरे को किस कर रहे होते हैं और ट्यून को ये देख के बहुत वियर्ड लग रहा होता है, क्योंकि उसके हिसाब से तो ये आदमी इहुन का पार्टनर होना चाहिए। और ये देख के वो बहुत ही शॉक हो जाता है और उसे समझ में नहीं आता है कि वो क्या करे।
तायून सोच रहा था, अगर मैं गलत नहीं हूं ये आदमी सचमुच यूनहो के अलावा किसी और के साथ है, मैं उसे कभी माफ नहीं कर सकता, माफ करना। अरे रुको एक मिनट, हाँ यूनहो को उसके अंकल का फोन आया, मैं वापस आ रहा हूँ। तायून का क्या? उसके बारे में बड़े बच्चे को आइसक्रीम खानी चाहिए। बहन सही है, हमें आइसक्रीम खरीद दो, कृपया हमें खरीद दो। कृपया नहीं, तुम इतनी देर रात आइसक्रीम नहीं खा सकते, मैंने ना कहा, लेकिन फिर भी मैंने उनके लिए खरीद ली। बाद में दोनों सो गए। तायून, मैंने तुम्हें अच्छा व्यवहार करने को कहा था, इसके लिए माफ करना। अंकल कोई बात नहीं, योजिन भी खाना चाहती थी। वैसे आज के लिए तुम्हारा काम खत्म हो गया है।
हाँ, मैं अब घर पहुंचने वाला हूं। धन्यवाद अंकल, हमेशा मेरी मदद करने के लिए। मुझे धन्यवाद कहने की ज़रूरत नहीं है, तुम मेरे भतीजे हो, तुम्हें अपनी माँ को अधिक कॉल करने की कोशिश करनी चाहिए। ठीक है, मैं करूँगा। तब मैं अब फ़ोन रखता हूँ, कल सुबह मिलते हैं। ठीक है, सुरक्षित रहना। ऐसा नहीं है कि मैं माँ को कॉल नहीं करना चाहता, लेकिन वो कौन है? यूनहू तायून, तुम्हें क्या हुआ? बस खड़े हो, अगर तुम्हें कुछ कहना था तो मुझे कॉल करना बेहतर होता। तायून अपने दिल में सोच रहा था, मैं यहाँ खड़ा होकर इसके बारे में सोच रहा था, क्या मैं तुम्हें ये बताऊं या नहीं। तुम्हें ये बताना तुम्हारी खुशी को बर्बाद कर देगा, लेकिन तुम्हें ये जानना चाहिए, मैंने तुम्हें भूलने की कोशिश की, लेकिन सिर्फ एक नज़र में तुम्हें देखकर ही यूनहू उस आदमी के साथ, क्या तुम उससे ब्रेकअप कर सकते हो? क्या? मुझे ये कहने का हक नहीं है, मैं जानता हूँ, लेकिन इस वक्त वह तुम्हें अकेला छोड़ रहा है। मैंने उसे किसी और के साथ देखा है बजाय तुम्हारे साथ होने के। मैं तुम्हारी देखभाल कर सकता हूँ। मुझे माफ़ करना कि मैंने तुम्हें ये बताया, लेकिन मैं इसे नज़रअंदाज नहीं कर सकता। मुझे विश्वास नहीं हो रहा कि वह तुम्हारा पार्टनर है। तायून, तुम उस पार्टनर के बारे में काफ़ी समय से बात कर रहे हो, वह कौन है? अल्फा जिसने तायून को पिछली बार घर लाया था। फ्लैशबैक, अंकल तुम पहले से ही यहाँ हो। शायद मेरा अंकल। तायून ने गलतफहमी की होगी, खून के रिश्तेदार एक दूसरे के फेरोमोन्स को महसूस नहीं कर सकते। मुझे एहसास भी नहीं हुआ कि अंकल एक अल्फा है। पहले तायून, चलो अंदर चलते हैं, फिर हम बात करेंगे। ठीक है, मुझे लगता है कि हमें पहले गलतफहमी को साफ करना चाहिए। ज्यादा चौंकना मत और सुनो, यह मेरे अंकल थे, वो आदमी जिसे तुमने देखा। क्या मेरे माता पिता, तुम जानते हो कि उनका तलाक बहुत पहले हो गया था, है ना? हाँ, मेरे पिताजी के अंतिम संस्कार के बाद मैंने अपनी माँ से दोबारा मुलाकात की। वास्तव में यह वही जगह है जहां मैं अपने माता पिता के साथ छुट्टी पर गया था उनके तलाक से पहले। यह आखिरी जगह थी जहां हम सब साथ गए थे, इसलिए मैं वहां गया। और यह मेरी माँ का गृहनगर है। मेरी माँ वहां व्यापार के लिए थी और मेरे पड़ोसी ने उसे मेरी कहानी बताई। वह अरान की तरह सुंदर चेहरा है और हम बोर्डिंग हाउस में पड़ोसी हैं। उसका नाम क्या था? क्या यह यूनहू था?
यूनहू, मैं बूढ़ा हो सकता हूँ लेकिन मैं गलत नहीं हूँ। महोदया, कृपया मुझे उसके पास ले चले, मैं तुम्हें फिर से देखकर कभी नफरत नहीं कर सकता। माँ, मुझे समझ है, मुझे यहाँ आने में इतना समय नहीं लेना चाहिए था, मुझे सचमुच खेद है। यूनहू, क्या तुम मुझे एक मौका दे सकते हो? मैं तुम्हारी और तायून की जितनी हो सके मदद करना चाहती हूँ। इसके कारण हमारी गलतफहमियाँ दूर हो गईं और मैं यहाँ वापस आकर बसने में सफल रहा। यह मेरी माँ थी जिसने मुझे कॉलेज जाने का सुझाव दिया। ओह, यह इमारत मेरी माँ की है। वास्तव में? हाँ, मेरी माँ ने भी दूसरी शादी कर ली। मैंने पहले ही बहुत मदद प्राप्त कर ली है। मैं तायून के लिए और कुछ नहीं मांग सकता था। उसी समय मैं अपने अंकल के करीब आ गया। वही है जो मेरी तायून के साथ मदद कर सकता है। यूनहू, वैसे सब साफ हो गया है। हाँ, मुझे इतनी शर्म आ रही है कि मैं मर सकता हूँ। शर्मिंदा होने की ज़रूरत नहीं है। यह स्वाभाविक है कि तुम मेरी चिंता करते हो क्योंकि तुम मुझे पसंद करते हो। तब तुम अभी किसी को नहीं देख रहे हो, है ना? ओह, वह अचानक क्या कर रहा है? फिर क्या मैं तुम्हें पसंद करता रह सकता हूँ? तायून, लेकिन मैं यूनहू किस किस तायून, आह बस करो यूनहू, कृपया मुझे दूर मत करो। तायून, मुझे खेद है, जैसा कि उम्मीद थी। मैं तायून ने यूनहू से पूछा, तुम मुझसे नफरत करते हो? यूनहू ने जवाब दिया, तुम क्या कह रहे हो? मैं तुमसे नफरत नहीं कर सकता, कैसे मैं इसे नापसंद कर सकता हूँ? जैसा कि उम्मीद थी, मैं मना नहीं कर सकता। और वे चुंबन करने लगे और फिर सोफे पर प्रेम करने लगे। यूनहू ने कहा, बस बहुत हुआ, चलो मेरे कमरे में चलते हैं। तायून और यूनहू व्यस्त थे प्रेम करने में और यूनहू ने कहा, तायून, हाँ तुम्हें जल्दी करने की ज़रूरत नहीं है। तायून ने कहा, लेकिन यूनहू तुम मुझे तुम्हारी बहुत लालसा हो रही है, इसलिए मैं पहले से माफ़ी मांगता हूँ, मैं खुद को काबू में नहीं रख सकता। आ तायून, हम वहाँ मुझे चिढ़ाना बंद करो। यूनहू, तुम अपना चेहरा क्यों छुपा रहे हो? यूनहू ने पूछा, तुम्हें पता नहीं क्यों? क्योंकि यह शर्मनाक है, यह बिल्कुल अलग है। जब वह रट में था क्यों शर्मिंदा हो? तुम्हें नहीं होना चाहिए, मैं तुम्हारा शर्मीला चेहरा देखना चाहता हूँ। तुम बहुत प्यारे हो, इसलिए इसे मत छुपाओ, मुझे देखने दो। उस समय के विपरीत हर स्पर्श अलग महसूस होता है। तायून, बस बहुत हुआ और नहीं, इसे बस अंदर डालो। तायून ने कहा, लेकिन मुझे अभी भी तुम्हें ढीला करना है, उसके फेरोमोन्स हर जगह फैल रहे हैं। ठीक है, मैं अब और सहन नहीं कर सकता, मुझे खेद है।
यूनहू, सावधानी मैंने नहीं ली है, मुझे जाने दो और कुछ खरीदने दो, मैं खुद को काबू में नहीं रख सकता। वह सच में तायुन, तुम्हें जाने की ज़रूरत नहीं है, मैं बाद में एक गोली ले सकता हूँ, तुम बस इसे कर सकते हो। तायुन, थोड़ा सा धीरे, मुझे खेद है। यूनहू, मैं नहीं कर सकता। नहीं, तुम मेरे अंदर बहुत गहरे हो, उसका लाल चेहरा बहुत प्यारा है। तायुन, तुम बहुत सुंदर हो।
रात को इहुन और टिहुन दोनों सो गए थे। जब सुबह हुई तो वो उठा और उसने पाया कि उसे बहुत थकान लग रही है, पर उसे फिर याद आया कि उसने और टिहुन ने रात में क्या किया था और उसे क्यों थकान लग रही थी। तभी वो देखता है कि टाइम क्या हो रहा है और जब टाइम देखता है तो उसे पता चलता है कि अभी काफ़ी समय बाकी है और ये सोच के उसकी जान में जान आती है। वो टिहुन को देखता है और उसे याद आता है कि कल रात वो और टिहुन साथ में ही सो गए थे। इहुन सोचता है कि टिहुन कितना प्यारा लग रहा है सोते हुए। तभी टिहुन कहता है कि मैं अपने आप को कंट्रोल नहीं कर सकता इहुन, तुम कितने लवली हो। इहुन ब्लश करने लगता है। टिहुन ये सब नींद में बोल रहा होता है। तभी इहुन सोचता है कि मैं अभी भी टिहुन को सच नहीं बता सकता। इहुन उठकर नहाने जाता है और नहाते नहाते हुए सोचता है कि ओह गॉड, हम दोनों ने कल रात सच में प्यार किया। टिहुन कितना स्वीट है और वो कितना प्यारा लग रहा था सोते वक्त। यदि टिहुन को पता चल गया कि मैंने उसे यूज़ किया था तो शायद वो मुझे कभी पसंद नहीं करेगा। शायद मैं कभी भी टिहुन को सच्चाई नहीं बता पाऊँगा। यदि मैं उसे बताऊँगा सच्चाई तो शायद वो मुझसे नफरत करने लगेगा। और तभी दूसरी तरफ टिहुन सोते हुए से उठ जाता है और उठ कर देखता है कि इहुन उसके बाजू में नहीं है और उसे याद आता है कि वो अपने कमरे में नहीं, इहुन के घर में सो रहा है। और यही सोचते सोचते वो उठता है और देखता है कि एक कपड़े का जोड़ा वहाँ पर रखा हुआ है और वो जो कपड़े का जोड़ा इहुन का होता है, उस कपड़े के जोड़े में से इहुन की स्मेल भी आ रही होती है जो उसे बहुत ही अच्छी लगती है। और इसी के साथ वो कपड़े पहन के इहुन को ढूंढने जाता है। इहुन किचन में नाश्ता बना रहा होता है। टिहुन जाता है, उसे पीछे से हग करता है और कहता है कि जब मैंने तुम्हें देखा कि तुम बिस्तर में बाजू में नहीं हो तो मुझे ऐसा लगा कि तुम फिर से मुझे छोड़ के भाग गए हो। तभी इहुन पूछता है क्या तुम कुछ नाश्ता करना चाहोगे? और उसके बाद टिहुन बोलता है इहुन मैं तुम्हें सच में बहुत पसंद करता हूँ, क्या तुम मेरे साथ नहीं रह सकते? तो इहुन कहता है कि मैं तुम्हारे फीलिंग्स को अप्रिशिएट करता हूँ, पर मुझे टीनू को भी देखना है। तभी इहुन इहुन जब ये ऐसा कहता है तो टीहुन इहुन के मुंह पे हाथ रख देता है और कहता है तुमको कुछ कहने की ज़रूरत नहीं है, हम इस वक्त दोनों जो है डेट कर रहे हैं एक दूसरे को, तुम अपना टाइम लो, मैं तुम पे कोई प्रेशर नहीं डालना चाहता और तुम आराम से सोच सकते हो, और लेकिन मुझे एक चांस दो इहुन, मैं अपने आप को साबित करना चाहता हूँ और मुझे प्लीज़ मना मत करना। और तभी इहुन सोचने लगता है कि यदि किसी दिन इसको फिर से पता चल जाएगा कि जो कुछ पिछले 5 सालों में हुआ तो शायद ये मुझे पसंद नहीं करेगा, लेकिन मैं इसे अभी ना नहीं कह सकता क्योंकि यदि ना कहूँगा तो टिहुन का दिल टूट जाएगा। और ये कह के इहुन बोलता है ठीक है, मैं सोच के तुम्हें बाद में बताऊंगा। और इहुन को टिहुन गले लगा लेता है और टिहुन बोलता है कि मैं तुम्हें सच में पसंद करता हूँ इहुन, और बोलता है कि मैं तुम्हें हमेशा खुश रखूँगा। इसी के साथ वो बोलता है कि कल रात के लिए मैं तुम्हें सॉरी भी बोलता हूँ, मेरी वजह से शायद तुम्हें बहुत प्रॉब्लम हुई होगी। और फिर वो ये भी सोचता है कि जिसे वो सोच रहा था कि उनका बॉयफ्रेंड है, वो बॉयफ्रेंड नहीं उसका अंकल है। और ये सब बातें टिहुन अपने ऑफिस में जाके अपने सीनियर को बताता है कि कैसे उसकी गलतफहमी दूर हुई, लेकिन उसका सीनियर हंसने लगता है और टिहुन बोलता है कि प्लीज़ हंसना बंद करो, ये बहुत एम्बैरेसिंग है। और सीनियर बोलता है कि इसीलिए मैं कहता हूँ कि तुम ज़्यादा मत सोचा करो, क्योंकि जब तुम सोचते हो तो फिर तुम कुछ ज़्यादा ही सोच लेते हो। उसके बाद सीनियर बोलता है कि टिहुन इहुन के पास एक बच्चा भी है, क्या तुम इस तरह के रिलेशनशिप में खुश हो क्या? तुम्हें तो ये भी नहीं पता है कि वो किसका बच्चा है। तो इहुन बोलता है, इहुन के बारे में जब ये बात करते हैं तो टिहुन बोलता है हाँ मुझे ये सब पसंद है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। तभी टिहुन को इहुन कॉल करता पूछता है तुम क्या कर रहे हो, तो उन दोनों के बारे में बताता है कि मैं अभी ऑफिस में हूँ। दूसरी तरफ इहुन अपने बेटे के साथ ड्राइंग कर रहा होता है। टीनू जो है ड्राइंग बना रहा होता है। तो इहुन पूछता है बेटा तुम क्या बना रहे हो, तो इहुन बोलता है मैं तुम्हें नहीं बताऊंगा, ये जो है टीनू बोलता है कि मैं नहीं बताऊंगा, ये एक सीक्रेट है। तो उसके बाद टीनू का मैसेज आता है कि इस वीकेंड पे फ्री हो, यदि फ्री हो तो क्या हम टीनू को वहाँ पर ले जाएं पार्क में खिलाने के लिए। और तभी इहुन सोच रहा होता है कि टीनू कितने प्यारे स्टिकर्स और इमोजीज भेजता है और हाँ कह देता है। तब इहुन पूछता है टीनू से कि क्या तुम अंकल यून के साथ बाहर खेलने जाना पसंद करोगे, हम सिर्फ हम तीन। तो टीनू बोलता है हाँ क्यों नहीं, हम चलेंगे हम चलेंगे करके।
अगली सवेरे फटाफट सवेरे होता है और टीनू जल्दी से उठ जाता है। टीनू जल्दी जल्दी उठ के अपने पापा के कमरे में, इहुन के कमरे में जाता है और इहुन को उठाता है कि डैडी उठो उठो, सवेरा हो गया है, जल्दी उठो, हमें जाना है। जब इहुन उठता है तो वो पूछता है कि क्या हुआ, तो टीनू बोलता है कि हम लेट हो जाएंगे, आज हमें पार्क में जाना है अंकल यून के साथ। इसी वजह से इहुन फिर किसी तरह उठता है, अपने आप को तैयार करता है, टीनू को भी तैयार करता है और ये दोनों टीहुन के घर की तरफ निकल पड़ते हैं। जब वो टीहुन के घर में जाते हैं और बेल बजाते हैं तो इहुन पूछता है कहीं हम लोग जल्दी तो नहीं आ गए। यूहन बोलता है नहीं नहीं, तुम लोग जल्दी नहीं आए हो, तुम लोग परफेक्ट टाइम पे आए हो। और ऐसा कह के टीहुन टीनू को अपनी गोद में उठा लेता है और जब वो अपनी गोद में उठाता है तो वो उससे प्यार करता है और कहता है आज तुम बहुत सुंदर लग रहे हो, ये ड्रेस बहुत सुंदर लग रही है तुम पे। तभी टीनू बताता है कि ये ड्रेस उसकी ग्रैंड माँ ने उसे दी है और ये कह के वो कहता है अंकल यून मुझे नीचे उतारो, मुझे आपको कुछ देना है। और जब वो उसे नीचे उतारता है तो टीनू जो है वो टीहुन को, अंकल यून को एक अपनी ड्राइंग पेश करता है। वो ड्राइंग किसी और की नहीं होती, उस ड्राइंग में उसी का फोटो होता है, यूहन का ही फोटो होता है। जब अंकल यूहन उस ड्राइंग को ओपन करते हैं और देखते हैं कि ड्राइंग में टीनू ने उसका चित्र बनाया है तो वो बहुत आश्चर्य से रह जाते हैं और उसकी बहुत तारीफ करते हैं कि टीनू तुमने ये तो बहुत सुंदर ड्राइंग बनाई है, मुझे बहुत अच्छी लगी। तभी टीनू की ये ड्राइंग लेके टीहुन जाता है और इहुन को दिखाता है कि देखो मेरा पोर्ट्रेट टीनू ने बनाया है। फिर थोड़ी देर में सोचता है कि ये बात तो लेकिन इहुन को पहले ही पता होगी क्योंकि टीनू तो इहुन के साथ ही रहता है। तभी इहुन बताता है कि मैंने कल बहुत बार पूछा लेकिन फिर भी इसने मुझे बताया नहीं कि ये क्या बना रहा है। फिर ये सब लोग तैयार होते हैं और पार्क की तरफ बढ़ते हैं। इस पार्क में जाके इहुन टिकट्स बुक करता है, उनकी टिकट्स कंफर्म हो जाती है और फिर टीहुन और टीनू दोनों निकल पड़ते हैं डिटेक्टिव ब्रूस का गेम खेलने के लिए। डिटेक्टिव ब्रूस का गेम खेलते खेलते टीहुन जो है टीनू के लिए एक बड़ा सरप्राइज जीतता है और वो बड़ा सरप्राइज डिटेक्टिव ब्रूस होता है, टॉय। फिर वो उस टॉय को लेते हैं और फिर नाश्ता करने के लिए रेस्टोरेंट में जाते हैं। नाश्ता करने के बाद वो लोग अपने अपने घर जाते हैं। जब वो घर पहुंचते हैं तो टीहुन बोलता है कि इहुन अब हम अपने अपने घर में जाके सोना चाहिए। और फिर उसी टाइम पे टीनू भी सो चुका होता है। तो टीहुन बोलता है लगता है टीनू बहुत थक गया है। तो इहुन बोलता है हाँ इसने आज बहुत खेला है इसलिए जल्दी भी सो गया है। और तभी इहुन को टीहुन पूछता है कि इहुन क्या तुम्हें भी आज मज़ा आया पार्क में? इहुन बोलता है हाँ मुझे भी आया पार्क में मज़ा। तो अभी टीहुन बोलता है कि तो फिर तुम्हें मेरी तारीफ़ करनी चाहिए, मेरे को प्रेस करो। तो इहुन बोलता है लेकिन मैं तुम्हारी तारीफ़ कैसे करूँ, क्या दूँ मैं तुम्हें? तो टीहुन बोलता है क्यों ना तुम मुझे एक किस करो। और तभी इहुन को शर्म आ जाती है, वो ब्लश करने लगता है और फिर भी वो टीहुन को उसके चीक्स पे किस देता है, लेकिन इतना उसके लिए काफ़ी नहीं होता है। टीहुन उससे अपने बाहों में भरता है और उसके लिप पे किस ले लेता है। टीहुन और यूहुन एक दूसरे को किस कर ही रहे होते हैं कि वो दोनों देखते हैं कि उनके बॉडी में भी कुछ चेंजेस होने लग गए हैं, जिसकी वजह से वो एक दूसरे को कुछ ज़्यादा ही फील कर सकते हैं। तभी टीहुन बोलता है कि अब मुझे शायद घर जाना चाहिए, लेट भी हो गया है। तभी ईहुन उसका हाथ पकड़ता है, बोलता है कि टीहुन मुझे तुम्हारे को मदद करने दो, ये जो तुम्हारे बॉडी में चेंजेस हुए हैं वो मेरी ही वजह से हुए हैं, तो तुम रुको मैं तुम्हारी हेल्प करता हूँ। टीहुन कहता है कि नहीं ईहुन कोई बात नहीं, तुम्हें तकलीफ़ लेने की कोई ज़रूरत नहीं है। लेकिन ईहुन नहीं मानता है और टीहुन को घर के अंदर ले जाता है, जहाँ वो दोनों इंटीमेट होते हैं और वो दोनों प्यार करते हैं और काफ़ी टाइम हो जाता है ये करते करते। तभी टीहुन सोच रहा होता है कि ईहुन का चेहरा कितना अच्छा लग रहा है, वो कितना स्वीट दिख रहा है, और इसी बात से उनके बीच की गर्मी और ज़्यादा बढ़ जाती है। और फिर अचानक जो टीहुन है उसकी वजह से इहुन का फेस थोड़ा सा ख़राब हो जाता है और टीहुन तब घबरा जाता है और वो बोलता है सॉरी इहुन, मैं कंट्रोल नहीं कर सका, इसलिए तुम्हारे फेस पे सब कुछ आ गया। तो इहुन बोलता है it's okay, मैं जाता हूँ और अपना फेस वॉश करके आता हूँ। इहुन जब बाथरूम में जाता है तो अपने आप को वॉश करने में उसे थोड़ा टाइम लग जाता है, लेकिन इतने ही टाइम में टीहुन को ऐसा लगता है कि हो सकता है इहुन को बुरा लग गया हो, इसलिए शायद उसे टाइम लग रहा है। लेकिन जब इहुन वापस आता है तो वो टीहुन को बोलता है टीहुन तुम ज़्यादा मत सोचो, तुम कुछ ज़्यादा ही सोच रहे हो, ऐसा कुछ नहीं है, मैं बस अपने आप को वॉश कर रहा था। और वो कहता है कि टीहुन आज रात तुम यहीं क्यों नहीं सो जाते, हमारा बिस्तर भी बड़ा है, हम तीनों कंफर्टेबली सो सकते हैं। इसी बात को सोचते हुए टीहुन भी ज़्यादा कुछ ना नुकुर नहीं करता है और वहाँ पर रुक जाता है। तीनों एक ही बिस्तर में सो रहे होते हैं, लेकिन टीहुन को बिल्कुल नींद नहीं आ रही होती और वो इहुन की तरफ देख रहा होता है और इहुन और टीनू दोनों साथ में आराम से सो गए होते हैं। दूसरे दिन टीहुन सवेरे जल्दी उठता है और एक बड़ा सा नाश्ता बनाता है जिसमें वो सैंडविच, बर्गर, पिज़्ज़ा सब कुछ बनाता है। जब इहुन और टीनू उठते हैं तो वो देखते हैं टेबल में बहुत सारा नाश्ता सजा हुआ है और बड़े ही खुश हो जाते हैं। इहुन बोलता है तुम्हें इतना सब बनाने की क्या ज़रूरत थी, कुछ भी थोड़ा सा बना लेते तो काम चल जाता है। टीहुन बोलता है नहीं कोई बात नहीं, मैं थोड़ा फ्री था इसलिए मैंने सबके लिए नाश्ता बनाया, जल्दी जल्दी खाओ और बताओ कि ये नाश्ता कैसा बना है। इहुन और टीनू दोनों अपने अपने डिशेस को ट्राई करते हैं और बोलते हैं कि ये बहुत ही अच्छा बना है, बहुत अच्छा बना है, ये बहुत यम्मी है करके। तभी टीहुन बोलता है कि यदि तुम्हें मेरा बनाया हुआ ब्रेकफास्ट इतना पसंद है तो मैं रोज़ बनाने के लिए तैयार हूँ। तभी टीनू बोलता है प्रॉमिस, क्या आप रोज़ बनाओगे? तो टीहुन बोलता है हाँ, मैं तुम्हारे लिए रोज़ नाश्ता बनाऊंगा। और इहुन अपने मन ही मन में सोच रहा था कि टीहुन ने खाना बनाना कैसे सीख लिया। तब टीहुन एकदम से बताता है कि जब वो नहीं था और वो कॉलेज में अकेला पढ़ रहा था तब वह कई बार खाना बनाया करता था, जिस वजह से उसने कई सारी चीज़ें खाना बनाने में सीख ली। और फिर वो एक निवाला उठाता है और टीनू को खिलाता है और दूसरा निवाला उठाता है और इहुन को खिलाता है। इनू थोड़ा हेजिटेट कर रहा था खाना खाने में, तभी वो बोलता है अरे तुम्हें खाना खाने की ज़रूरत है करके उसके मुंह में एक निवाला डाल देता है। इसके बाद इहुन अपने कॉलेज चला जाता है क्योंकि वो यूनिवर्सिटी में स्टडीज़ कर रहा होता है और टीनू जो है उसे डे केयर में छोड़ दिया जाता है और जो टीहुन है वो अपने ऑफिस चला जाता है। तभी आज क्लास में इहुन को थोड़ा देर हो जाती है और जब देखता है वो टाइम तो काफ़ी देर हो गई होती है, तो वो सोचता है कि वो टीनू की टीचर को फ़ोन करके कह दे कि उसे आने में थोड़ा लेट हो जाएगा। जब वो फ़ोन करता है तो टीचर बताती है कि यहाँ पर ऑलरेडी एक गार्डियन आए हुए हैं और वो टीनू के साथ बैठे हुए हैं। तो वो पूछती है कि तो वो बताती है कि इसलिए कोई फ़िक्र की बात नहीं है। इहुन भी फ़ोन रख देता है और जल्दी जल्दी डे केयर सेंटर में पहुंचता है। जब वो डे केयर सेंटर में पहुंचता है तो देखता है कि टीहुन और टीनू एक साथ बैठे हुए हैं और टीहुन जो है टीनू के लिए कहानियाँ पढ़ रहा है। जब टीहुन देखता है कि इहुन आ गया है तो वो जल्दी जल्दी अपना सामान पैक करते हैं और वापस घर जाने की तैयारी करते हैं और टीचर को बाय बाय कहते हैं। रास्ते पर टीहुन जो है टीनू को अपनी गोद में उठाए हुए चलता है और बोलता है कि लगता है टीनू सो गया है। इहुन बोलता है हाँ तो मैं उसे गोद में ले लेता हूँ, टीनू थोड़ा भारी भी तो होगा। लेकिन टीहुन टीनू को देता नहीं है और तभी वो पूछता है कि मैं तुमसे कुछ पूछना चाहता हूँ। फिर लेकिन वो पूछता नहीं है। वो अपने मन में सोचता है कि अभी अभी तो उन्होंने डेट करना चालू किया है, वो कैसे पूछ सकता है कि टीनू का फादर कौन है। जहाँ उसने 5 साल इंतज़ार किया वहाँ वो थोड़े दिन और इंतज़ार कर लेगा। क्या पता इहुन खुद ही अपने आप अपना दिल खोल के उसे बता सके कि टीनू का फादर कौन है।
इहुन टिहुन को मैसेज कर रहा होता है और बोलता है कि मैं तुम्हें अभी कुछ समय तक नहीं देख पाऊँगा क्योंकि मुझे पढ़ाई करनी है और मैं लाइब्रेरी में रहूँगा, और मैंने एक बेबी सीटर को भी हायर किया है टीनू के लिए। और अपने मन में इहुन सोचता है कि मैं और टीहुन एक दूसरे को काफ़ी लंबे समय से कुछ ज़्यादा ही देख रहे हैं, तो शायद इस तरीके से बोलना भी ठीक होगा कि अभी उसे जाना है करके पढ़ाई के लिए लाइब्रेरी में, तो वो नहीं मिल पाएगा। तभी टीनू उठ जाता है और बोलता है पापा। तो टीनू को उठे हुए देखते हुए इहुन बोलता है कि क्या हो गया, तुम इतनी जल्दी क्यों उठ गए? तो टीनू बोलता है कुछ नहीं, मैं बस उठ गया, क्या आज अंकल यून आ रहे हैं? तो इहुन बोलता है कि तुमने कल ही तो अंकल यून को देखा था, फिर आज तुम फिर उन्हें देखने की जिद कर रहे हो। तो टीनू बोलता है कि अंकल यून बहुत ही अच्छा खाना बनाते हैं। तो इहुन बोलता है क्या तुम ये कहना चाहते हो टीनू कि तुम्हें मेरा बनाया हुआ खाना पसंद नहीं है? तो टीनू बोलता है ऐसा नहीं है डैड, जो फ्राइड राइस आप बनाते हो वो मुझे अच्छा लगता है। तभी इहुन सोचता है कि बच्चे कितने ऑनेस्ट होते हैं, जो उनके दिल में रहता है वही बता देते हैं। और इस दिन के बाद, उनके डेट के बाद फाइनली उसने, जो टीहुन है उसने अपना प्रॉमिस नहीं तोड़ा और वो हर सवेरे इहुन के लिए और टीनू के लिए नाश्ता बनाता रहा। और वो इतना अच्छा नाश्ता बनाता था कि कई बार तो उसे लगने लगा था कि उसे स्पेशल क्लासेस लेनी पड़ेगी क्योंकि वो टीहुन की तरह अच्छा खाना नहीं बनाता है। और उसे ऐसा भी लगा कि उसके टीहुन के बनाए हुए ब्रेकफास्ट को खा खा के उसने कुछ वजन भी गेन कर लिया है। तभी इहुन बताता है कि तुम्हें थोड़ा सा दुख होगा सुन के टीनू, लेकिन अंकल अभी यहाँ नहीं आ पाएंगे। तो टीनू पूछता है क्यों नहीं आ पाएंगे? तो इहुन बताता है कि वो अभी अपने खुद के क्लास के लिए जाएगा और उसे एग्ज़ाम्स की तैयारी करनी है, जिसकी वजह से वो लाइब्रेरी में ज़्यादा समय बिताएगा और उसने उसके लिए एक बेबी सिटर भी रख दिया है। और वो अपने बच्चे के सिर पे हाथ लगाता है और बोलता है तुम एक गुड बॉय हो, इसलिए तुम्हें अच्छे से रहना होगा, लेकिन एग्ज़ाम ख़त्म होने के ज़रूर बाद हम तुम्हारे अंकल यून से मिलने जाएंगे। तभी मैसेज आता है टेउन का कि हम फिर तुम्हारे एग्ज़ाम के बाद एक डेट पे जाएंगे, सिर्फ हम दोनों। तभी इहुन सोचता है कि डेट पे जाना सिर्फ दो लोगों का अकेले। और इसी बीच इहुन की एग्ज़ाम्स फाइनली पूरी हो जाती है। तो उसके क्लास के लोग बोलते हैं कि हमें आज सेलिब्रेट करना चाहिए। इहुन फटाक से मना कर देता है क्योंकि टेहुन आने वाला होता है और टेहुन उसका इंतज़ार कर रहा होता है और वो स्कूल गेट के बाहर मिलने वाला होता है। तभी इहुन देखता है कि टेहुन के हाथ में एक गुलाब का गुलदस्ता है और वो सोचता है पता नहीं वो किसके लिए लेके आया है। तभी वो इहुन को देखता है और बोलता है इहुन तुम आ गए, तुम्हारा एग्ज़ाम कैसे रहा? इहुन बोलता है उसका एग्ज़ाम ठीक ठाक रहा। और तभी टेहुन उसका फ्लावर का गुलदस्ता इहुन के हाथों में पकड़ा देता है और वो इहुन उन फ्लावर्स को अपने हाथ में लेके देखता है, उसमें से बहुत ही भीनी भीनी सुगंध आ रही होती है और वो बोलता है फ्लावर्स लाने की क्या ज़रूरत थी। तो टिहुन बोलता है कि ये हमारा फर्स्ट डेट है और हम तुम्हारे एग्ज़ाम ख़त्म होने को सेलिब्रेट भी करना चाहते थे, इसीलिए मैं तुम्हारे लिए गुलदस्ता लेके आया हूँ। तो इहुन पूछता है तो अब हम कहाँ जा रहे हैं? तो टिहुन बताता है कि उसने एक मूवी के टिकट्स बुक किए हैं तो हम मूवीज़ ही देखने जाते हैं। तो इहुन बोलता है हाँ सही है, मूवी देखने चलते हैं क्योंकि वैसे भी आजकल मैं बच्चों की मूवीज़ देख देख के बोर हो गया हूँ। टिहुन भी हंसने लगता है और बोलता है टाइम निकलता जा रहा है, चलो चलते हैं, जल्दी पिक्चर चालू हो जाएगी करके। दोनों एक एक पैकेट पॉपकॉर्न लेते हैं। टिहुन इहुन के लिए पॉपकॉर्न का पैकेट लेके आता है। अब बोलता है चलो हमारा सीट जो है उस रो में है और हमारा रो खाली है तो हम वहीं चलते हैं। इहुन उस जगह पे देखता है जहाँ पर टिहुन ने इशारा किया होता है। देखता है कि आधे से अधिक थिएटर तो खाली है। वो सोच रहा होता है कि वीकेंड तो नहीं है, ना ही कुछ और प्रॉब्लम है, फिर क्यों ये थिएटर खाली है। और फिर जब चालू होता है मूवी तो उसका टाइटल देख के इहुन अपने मन में सोचता है कि कुछ गलत तरीके का मूवी देखने आ गए हैं क्या। इहुन सोच रहा होता है कि क्या हम कोई गलत मूवी देखने आ गए हैं क्या, ये जो मूवी है वो कुछ गलत सी लग रही है, कुछ म्यूटेंट के ऊपर बनाई गई है, ये कैसी एक क्रूएल सी मूवी है, क्या ये इस तरह की मूवी देखता है। टिहुन को शायद इस तरह की मूवी पसंद होगी। वो ऐसा सोचता है और कुछ बोलता नहीं है और मूवी देखने लगता है। तभी वो टिहुन की तरफ अपना चेहरा घुमा के देखता है तो पता चलता है कि टिहुन तो मूवी देख ही नहीं रहा है। टिहुन इहुन को ही लगातार देखता जा रहा है। तो इहुन पूछता है कि तुम मूवी थिएटर में आए हो तो तुम मूवी क्यों नहीं देख रहे हो, मूवी देखने की बजाय तुम मुझे क्यों देख रहे हो? तो टिहुन बोलता है मैं बस तुम्हें देख रहा हूँ और तुम्हें देखना चाहता हूँ, आखिरकार हम 2 हफ्तों से नहीं मिले हैं तो मैं तुम्हें अच्छे तरीके से देखना चाहता हूँ, मैंने तुम्हें इतने दिनों से नहीं देखा है। इहुन क्या तुमने मुझे मिस बिल्कुल भी नहीं किया? इहुन बोलता है कि हाँ मैंने तुम्हें मिस किया। तभी टिहुन जो है इहुन को किस करने लगता है। तभी इहुन बोलता है अरे तुम क्या कर रहे हो, यहाँ पर और भी लोग हैं, किसी ने हमें देख लिया तो। तो टिहुन बोलता है
कि यहाँ कोई नहीं है, कौन देखेगा, और वैसे भी इस बोरिंग सी मूवी को देखने के लिए कौन आएगा। तभी इहुन बोलता है इसीलिए तुमने ऐसी मूवी चूज़ करी। तो टिहुन बहुत खुश होता है और सोचता है कि वो कितना इंटेलिजेंट है, इसलिए तो उसने ऐसी मूवी चूज़ करी है, तो तुम्हें किसी भी चीज़ की चिंता करने की ज़रूरत नहीं है। और फिर टिहुन वापस इहुन को किस करने लगता है, दोनों एक डीप किस करते हैं। और तभी इहुन बोलता है तुम मुझे यहाँ वहाँ मत छुओ, नहीं तो प्रॉब्लम हो जाएगी। तो उसके बाद टिहुन और इहुन दोनों किस करना स्टॉप करते हैं। काफ़ी देर तक किस करने के बाद दोनों स्टॉप करते हैं और अब घर जाने की तैयारी करते हैं। तभी टिहुन पूछता है कि इहुन क्या तुम्हें आज मज़ा आया? इहुन बोलता है हाँ मुझे बहुत अच्छा लगा, खाना बहुत अच्छा था, लेकिन पिक्चर ज़रूर रैंडम थी जो तुमने चुनी। तो टिहुन उसे सच्चाई बताता है कि मैंने तो बस पिक्चर ऐसे ही रैंडमली चुन ली थी क्योंकि मैं तुम्हारे साथ समय बिताना चाहता था। और तभी इहुन बोलता है रेस्टोरेंट में खाना तो अच्छा था, लेकिन जितना अच्छा तुम बनाते हो उतना अच्छा नहीं था। टिहुन बोलता है तुम कुछ ज़्यादा ही मेरी तारीफ कर रहे हो, मैं इतना भी अच्छा खाना नहीं बनाता। और वो कहता है कि मैं तुम्हें फिर से किस करना चाहता हूँ। और ऐसा कह के टिहुन वापस इहुन को किस कर लेता है और सोचता है कि ये किस कभी ना खत्म हो। और इहुन सोच रहा होता है कि टिहुन के जो लिप्स हैं वो कितने सॉफ्ट हैं और ये किस कितना अच्छा फील होता है। और तभी टिहुन बोलता है कि इहुन अब मैं तुम्हें पसंद करता हूँ, मैं तुम्हारा सारा समय वेट करता रहा। और तभी इहुन बोलता है क्या अब हमें चलना चाहिए? और फिर वो दोनों आगे बढ़ते हैं। तभी इहुन टिहुन का अचानक हाथ पकड़ लेता है और बोलता है कि ए टिहुन मैं भी तुम्हें पसंद करता हूँ, मुझे नहीं पता कि मैं तुम्हें कब पसंद करने लगा। मुझे ऐसा लगता था कि टीनू और मैं एक दूसरे के लिए काफ़ी हैं। जब मैं तुमसे दूर चला गया था तो मुझे यही लगा कि हम दोनों एक दूसरे के लिए काफ़ी हैं, और फिर देखो हम दोबारा फिर से मिले। जब मैं पहली बार तुमसे मिला तो मुझे थोड़ा सा अनकंफर्टेबल लग रहा था कि हम इतने सालों के बाद मिल रहे हैं तो कैसा लगेगा, लेकिन मैं तुम्हें देख के बहुत खुश हुआ था और तुमने कहा कि तुम मुझे पसंद करते हो और आज मैं तुम्हें कह रहा हूँ कि मैं भी तुम्हें पसंद करता हूँ। तो टिहुन बोलते हैं जो तुमने अभी कहा क्या वो सच है? क्या तुम सच में मुझसे पसंद कर रहे हो? क्या ये कोई सपना जैसा तो नहीं है? क्या तुम मुझे पिंच कर सकते हो? तो इहुन बोलता है काम डाउन, मैं तुम्हें सच बता रहा हूँ कि मैं तुम्हें पसंद करता हूँ और पिंच करने की कोई ज़रूरत नहीं है। और ऐसा कह के इहुन टिहुन को किस करने लगता है। ये कोई ड्रीम नहीं है, तुम मेरे पे विश्वास करो कि मैं तुम्हें पसंद करता हूँ। और तभी टिहुन बोलता है कि मैं भी तुम्हें पसंद करता हूँ।
और वो दोनों एक दूसरे को आंखों में देखने लगते हैं। टिहुन इहुन को अपनी तरफ खींचता है और उसे फिर से किस करता है और ऐसे ही वो दोनों साइड बाय साइड वॉक करते हुए आगे बढ़ते हैं। अब उनका घर थोड़ी ही दूर पे होता है। तभी वो बोलता है कि इहुन बोलता है कि टिहुन अभी भी बेबी सिटर का जो शिफ्ट है वो थोड़ा बचा हुआ है, तो क्या हम कहीं और चलें करके। तो टिहुन और इहुन आगे बढ़ते हैं और एक होटल का कमरा बुक करते हैं। उस होटल के कमरे में जाके टिहुन और इहुन इंटीमेट होते हैं और दोनों एक दूसरे को किस करने लगते हैं। और लेकिन टिहुन के में उसमें पेशेंस नहीं होता है, टिहुन और भी उससे ज़्यादा कुछ ज़्यादा चाहता है। उनके बीच में एक अच्छा सा सेशन चलता है इंटीमेट सीन का। वो दोनों एक दूसरे के प्यार में खो जाते हैं। तभी टिहुन पूछता है कि क्या अभी भी वक्त है या अभी भी हमें थोड़ा और जल्दी करना चाहिए, कहीं बेबी सिटिंग वाला शिफ्ट ख़त्म ना हो जाए। इहुन बोलता है नहीं, अभी थोड़ा वक्त है, हम थोड़ी देर और यहाँ रह सकते हैं। और इसी के साथ उन दोनों के बीच में ज़बरदस्त प्यार होने लगता है। दोनों एक दूसरे के गले में मिले होते हैं, एक दूसरे को हग कर रहे होते हैं, एक दूसरे को किस कर रहे होते हैं। तभी उन दोनों ने फैसला किया होता है, उन दोनों को पता चलता है कि वे डोर के पास में ही खड़े होकर ये सब कर रहे होते हैं। तभी टिहुन उसे अपनी गोद में उठाता है और बिस्तर में ले जाता है। बिस्तर में ले जाके वो इहुन को लेटाता है और बोलता है कि वो बहुत ही प्यारा लग रहा है और फिर उसे एक बार और किस करता है। एक दूसरे को किस करते करते उनके बीच में गर्मी बढ़ जाती है और टिहुन को इहुन बोलता है कि टिहुन तुम कुछ ज़्यादा ही फास्ट हो रहे हो, थोड़ा स्लो डाउन करो। लेकिन टिहुन बोलता है नहीं, वो स्लो नहीं हो सकता, वो काफ़ी रफ तरीके से इहुन के साथ अपना प्यार करता है। इसी के साथ उनकी रात ख़त्म हो जाती है, वो अपने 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 घर चले जाते हैं। इहुन और टिहुन अब एक ही अपार्टमेंट में रह रहे होते हैं फ़िलहाल। तो जब सवेरे उठते हैं तो टिहुन और इहुन के लिए कॉफ़ी लेके आता है और देखता है कि इहुन कुछ कंप्यूटर में कर रहा होता है। वो पूछता है तुम क्या कर रहे हो, तो इहुन बताता है कि वो कुछ जॉब्स के लिए देख रहा है और वो बताता है कि वो एक कॉफ़ी शॉप के लिए देख रहा है जिसमें वो नौकरी कर सके पार्ट टाइम, जिससे कि जितनी देर में टीनू अपने डे केयर सेंटर में रहेगा तब तक में वो कॉफ़ी शॉप में पार्ट टाइम जॉब करेगा और फिर बाद में वो बेबी को पिक करके घर आ जाएगा। तो टिहुन बताता है कि ये जो कॉफ़ी शॉप है वो कुछ खास दूर नहीं है उसके ऑफिस से, और यही कह के वो एक दूसरे को फिर से किस करने लगते हैं।
और वो बोलता है कि अभी मुझे लगता है कि टीनू सो के उठा हुआ नहीं है। तभी एक आवाज़ आती है, डैडी। तभी वो देखते हैं कि टीनू उठ चुका है और टीनू सोच रहा था कि वहाँ क्या चल रहा है बाहर, चलो देखते हैं। तो वो बताता है कि बाहर स्नो हो रही है। तो दोनों खड़े होते हैं और तीनों मिलके बाहर खिड़की के देखने लगते हैं। तो वहाँ पर वाकई में स्नो हो रही होती है। और तभी टीनू बोलता है कि पापा जल्दी से तैयार हो, हमें बाहर जाना चाहिए और हमें स्नो में खेलना चाहिए। तभी इहुन बोलता है कि तुम ध्यान से खेलो नहीं तो गिर जाओगे। और टीनू बहुत खुश होता है, वो जल्दी जाता है और बोलता है हमें एक स्नोमैन बनाना चाहिए। इहुन और टीहुन एक दूसरे का हाथ पकड़ते हैं और बोलते हैं चलो चलते हैं, टीनू के लिए स्नोमैन बनाते हैं। वो दोनों जाते हैं और टीनू के लिए बड़ा सा स्नोमैन बनाते हैं। साथ में दूसरी तरफ इहुन कॉफ़ी शॉप में काम करने के लिए जाता है और वहाँ जाके कॉफ़ी का काम करने लगता है। तभी टियून की कंपनी भी इस कॉफ़ी शॉप के बाजू में ही होती है। ये सोच के वो थोड़ा सा नर्वस हो रहा होता है और वो दोनों एक दूसरे को टेक्स्ट मैसेज करने लगते हैं। टिहुन का मैसेज आता है कि मैं कॉफ़ी शॉप में हूँ और आराम से कर रहा हूँ। और टिहुन बोलता है मैं थोड़ी देर में वहाँ आ जाऊँगा और फिर हम दोनों साथ में लंच करेंगे। तो इहुन बोलता है ठीक है तुम आओ, मैं तुम्हारा फेवरेट कॉफ़ी बना के रखूँगा। तभी टिहुन जो है अपने सीनियर को बोलता है कि मैं बाहर जा रहा हूँ, थोड़ी देर में आऊँगा। ये कह के दोनों अपने अपने काम पे वापस लग जाते हैं और टिहुन जो है वो ऑफिस से निकल जाता है। तभी दूसरी तरफ इहुन अपने काउंटर पर खड़ा होता है और देखता है कि एक आदमी आया है जो बिना देखे कहता है कि एक कॉफ़ी मुझे दे दो। जब वो कॉफ़ी का ऑर्डर करता है तभी वो अपना एक क्रेडिट कार्ड भी निकालता है। और जो इहुन है वो सोच रहा होता है कि किस तरह का कस्टमर है ना, जो ना देख रहा है ना ही कुछ बता रहा है, बस एक ऑर्डर कर दिया कि मुझे कॉफ़ी चाहिए। इस टाइप के कस्टमर से मुझे थोड़ा दूर ही रहना चाहिए। वो फटाफट कॉफ़ी बनाता है और उसे दे देता है। तभी जो दूसरा कस्टमर है वो उसको देखता है, इहुन को देखता है और बोलता है मुझे ऐसा लगता है मैंने तुम्हें पहले भी कहीं देखा है, तुम इहुन ही हो ना। तभी इहुन भी देखता है और सोचता है कि ये आदमी यहाँ पर क्यों है। और दूसरा आदमी बोलने लगता है क्या तुम मुझे भूल गए, ली होंगवी नाम होता है इस दूसरे आदमी का। होंगवी इहुन को देखता है और बोलता है क्या तुम्हें अभी भी याद नहीं आ रहा है कि मैं कौन हूँ करके। तो इहुन बोलता है तुम्हें क्या चाहिए। तो और होंग भी बोलता है मैं तो बस यहाँ कॉफ़ी लेने के लिए आया था, लेकिन तुम्हें देख के ऐसा लगता है कि मुझे तुमसे कुछ ज़्यादा ही और भी चाहिए। इहुन उसकी सारी बातों को नज़रअंदाज करता है, फटाफट अपना बैग उठाता है और बाहर जाने लगता है। लेकिन होंग भी उसका पीछा करे बिना मानता नहीं है, वो उसका पीछा करने लगता है। इहुन को थोड़ा सा अजीब लगने लगता है, तो इहुन बोलता है कि उसका पीछा करना बंद करो। और तभी टीनू भी आ जाता है। टीनू अपने हाथ में आइसक्रीम लेके आता है, लेकिन टीनू के हाथ से आइसक्रीम होंगवी के जूते पे गिर जाती है, लेकिन होंगवी कुछ ज़्यादा माइंड नहीं करता है। और इधर इहुन भी होंगवी के पैर पे स्टॉम्प करता है, जोर से अपना पैर दे देता है कि वो अपना पीछा छुड़ा सके। होंगवी बार बार इहुन को परेशान करने लगता है क्योंकि उसे कुछ और नहीं चाहिए होता, बस वो इहुन के साथ सोना चाहता है और इहुन को ये आदमी बिल्कुल पसंद नहीं है। ये सब होने के बाद वो अपने घर किसी तरह पहुंच जाता है। नेक्स्ट डे वापस इहुन उस कॉफ़ी शॉप में काम पे जाता है और देखता है कि होंगवी वापस आया हुआ है और उसे हरास कर रहा होता है। तभी टीहुन भी ऑफिस से फ्री हो जाता है और वो कॉफ़ी शॉप में जाता है और देखता है कि इहुन और होंगवी एक दूसरे से बात कर रहे होते हैं। और तभी टीहुन सोचता है कि ये इंसान कौन है जो इहुन के साथ बात कर रहा है, लेकिन ये एक अल्फा है और वो यहाँ क्यों है। तभी वो सोचता है क्या ये इहुन का दोस्त है या फिर ये इहुन के बच्चे का बाप है, क्योंकि अभी तक इहुन ने उसे बताया नहीं है कि उसके बच्चे का बाप कौन है। तो उसे लगता है कि हो सकता है ये इंसान इहुन के बच्चे का पिताजी हो। तभी टेहुन जाता है और इहुन को हेलो बोलता है और इहुन बोलता है अरे सॉरी, मैंने अभी अभी तुम्हारा कॉफ़ी बनाना स्टार्ट किया है, मुझे अच्छे से तुम्हारा कॉफ़ी बनाना होगा जिससे तुम्हारे वर्कर्स को भी जो मैं कॉफ़ी भेज रहा हूँ वो उन्हें पसंद आए। और तभी इहुन सोच रहा होता है कि टेहुन ने उस आदमी के बारे में अभी तक नहीं पूछा। तभी टेहुन पूछता है कि वो आदमी कौन था, तो इहुन बोलता है अरे वो कोई और नहीं था, वो हमारे गांव में रहता था, इसलिए मैं उसे जानता हूँ। तो कहता है टेहुन बोलता है कि ओके कोई प्रॉब्लम नहीं है करके, लेकिन अपने मन में सोचता है कि ये दोनों एक दूसरे के क्लोज में लग रहे थे। और तभी उसे लगता है कि उसने ज़ोर से बोल दिया। तो इहुन बोलता है कि टेहुन क्या तुम जेलस हो? तो टेहुन बोलता है नहीं नहीं ऐसी कोई बात नहीं है। और इहुन सोचता है कि जब टेहुन जेलस होता है तो वो कितना क्यूट लगता है। और उसी बीच में इहुन बोलता है तुम्हारी कॉफ़ी तैयार हो गई है, ये एक कप कॉफ़ी तुम्हारी और बाकी सारी तुम्हारे ऑफिस के दोस्तों के लिए, तुम इसे गरम गरम पीना। तो टेहुन इहुन को thank you बोलता है और बोलता है कि कोई प्रॉब्लम नहीं है और उसके काम के लिए उसे अच्छा गुड लक विश करता है और जाता है। और तभी वापस से होंग भी आ जाता है। इहुन बोलता है तुम यहाँ क्यों आए हो वापस? तो होंगवी बोलता है मैं बस देखना चाहता था कि तुम्हारा बॉयफ्रेंड कौन है, मुझे रात भर नींद नहीं आई ये सोच के कि तुम्हारा बॉयफ्रेंड कौन होगा। और तभी बोलता है मैं एक कप कॉफ़ी ऑर्डर करना चाहता हूँ करके वो कॉफ़ी ऑर्डर करता है और कॉफ़ी पीते पीते किसी से फ़ोन पे बात कर रहा होता है। और यून सोच रहा होता है कि मैं किस तरह इस आदमी को यहाँ से भगाऊँ। तभी टेउन आता है और बोलता है कि सब कुछ ठीक है। तो इहुन बोलता है हाँ सब कुछ ठीक है। और टेउन फिर वापस चला जाता है। और उसी टाइम पे जब देखता है इहुन जब देखता है तो होंगवी भी जा चुका होता है और तब उसे समझ में नहीं आता कि आखिर हो क्या रहा है। और इसी बीच में कैफ़े का भी काम ख़त्म हो रहा होता है और टीहुन जो है कॉफ़ी लेके कैफ़े के बाहर निकल रहा होता है और होंगवी जो है वो कैफ़े के बाहर खड़ा होके टीहुन के ही आने का इंतज़ार कर रहा होता है। और जैसे ही टीहुन उस आदमी को होंगवी के पास से गुजरता है तो वो बोलता है, होंगवी बोलता है अरे ज़रा तुम रुको। और वो टीहुन पीछे मुड़ कर देखता है, पूछता है तुम कौन हो। तो वो बोलता है कि तुम, होंगवी बोलता है कि मैं तुमसे अच्छा दिखता हूँ, फिर भी इहुन का टेस्ट अलग क्यों है, वो तुम्हें क्यों पसंद करता है। और टेहुन जो है वो थोड़ा सा उसे अजीब लगने लगता है कि ये ऐसे क्यों बात कर रहा है। और तभी वो बोलता है कि होंग भी बोलता है कि क्या तुम इहुन के साथ रिलेशनशिप में हो। तो टेहुन बोलता है कि तुम्हें ज़्यादा अकड़ने की ज़रूरत नहीं है, इहुन ने मुझे बताया है कि तुम कुछ खास नहीं हो, तुम उसके गांव में रहते थे इसलिए वो तुम्हें जानता है। तभी होंग भी बोलता है अच्छा तुम्हें टेहुन ने ये बताया, उसने तुम्हें नहीं बताया और कुछ भी। और उसी के बारे में बोलते हुए बोलता है कि तुम जानते हो उसका एक बच्चा भी है जिसका नाम टीनू है। तो हाँ, और मैं उसके लिए हमेशा खाना भी लेके आता था, मैं उसके साथ हमेशा खेलता भी था। और क्या तुम सच में ऐसा सोचते हो कि मेरे और इहुन के बीच में कुछ नहीं है। होंग वे टेहुन से कहता है क्या तुम जानते हो कि टीनू का फादर कौन है, लेकिन तुम्हें देख के ही लग रहा है कि तुम्हें नहीं पता कि टीनू का फादर कौन है। इसका मतलब ये है कि तुम इनू के बहुत ज़्यादा क्लोज नहीं हो, तभी इन्होंने तुम्हें ये सब बताया नहीं है। तो मेरा रिलेशनशिप इहून के साथ कुछ ऑर्डिनरी नहीं है, अब तुम समझ सकते हो। ऐसा कह के होंग भी चला जाता है। लेकिन टीहुन जो है वो थोड़ा असमंजस में होता है, उसका दिल उदास हो रहा होता है। तो दूसरी तरफ इहुन टीहुन को मैसेज भेजता है कि वो कहाँ है, क्या कर रहा है, अब तक तो वो घर आ जाना चाहिए था, तो उसे थोड़ी चिंता हो रही होती है। लेकिन टीहुन ने कोई भी रिप्लाई नहीं किया होता है।
कुछ देर के बाद उसका रिप्लाई आता है और बोलता है कि मैं घर जा रहा हूँ और क्या मैं तुमसे मिल सकता हूँ। इहुन बोलता है ऑफकोर्स, तुम क्यों नहीं मिल सकते। और तभी टीहुन पूछता है कि टीनू कैसा है, तो वो बताता है कि टीनू सो चुका है। तो वो बोलता है ठीक है फिर मैं आऊँगा, बेल नहीं बजा के मैं सिर्फ नॉक करूँगा जिससे कि टीनू की नींद को डिस्टर्ब ना हो। इहुन दूसरी तरफ वेट करने लगता है टीहुन का कि टीहुन आने वाला है। जब वो आता है तो इहुन टीहुन के लिए दरवाज़ा खोलता है और उसे अंदर बुलाता है, लेकिन टीहुन मना कर देता है अंदर आने से और बोलता है कि नहीं मैं यहीं बात करना चाहता हूँ। इहुन को लगता है कि इसमें कुछ प्रॉब्लम है, आज टीहुन थोड़ा अजीब सा बिहेव कर रहा है। टीहुन इहुन से पूछता है तुमने मुझे झूठ क्यों बोला, तुमने मुझे सच्चाई क्यों नहीं बताई ओंगवी के बारे में। इहुन बोलता है मैं तुम्हें बस हर्ट नहीं करना चाहता था इसलिए मैंने तुम्हें बताया नहीं, लेकिन तुम जैसा सोच रहे हो वैसा भी नहीं है, मेरा उसके साथ कोई रिलेशनशिप नहीं है, उसका सिर्फ मैं सच में गांव में रहने की वजह से ही जानता था। वो पहले टीहुन के साथ खेलने आता था, उसने कभी टीनू के साथ कोई बदतमीजी नहीं करी, इसीलिए मैंने आज तक उसको कुछ कहा नहीं। तभी टीहुन बोलता है कि हमें थोड़ा ब्रेक ले लेना चाहिए, मैंने बहुत वेट किया कि तुम मुझे बताओगे कि टीनू का फादर कौन है, लेकिन तुमने आज तक नहीं बताया। क्या होंगवी टीनू का फादर है? तो इहुन बोलता है नहीं नहीं, तुम ये क्या कह रहे हो, टीनू का फादर होंगवी नहीं है, इसका उससे कोई लेना देना नहीं है। तभी टेहुन बोलता है कि यदि कुछ लेना देना नहीं है, कुछ भी नहीं है, तो मैं कितना इंतज़ार करूँगा। मैं सोचता था कि अब हम जब एक दूसरे को डेट करने लगे हैं तो तुम्हें मेरे पर पूरा भरोसा हो गया होगा और तुम कभी तो बताओगे कि टीनू का फादर कौन है। मैं इस वक्त बहुत ही कंफ्यूज महसूस कर रहा हूँ, मैं बहुत कंफ्यूज हूँ, इनसिक्योर हूँ, मुझे नहीं पता कि क्या करना चाहिए, इसलिए हमें इस रिलेशनशिप से ब्रेक लेना चाहिए। ऐसा कह के टीहुन जो है वो अपने अपार्टमेंट की तरफ बढ़ जाता है और इहुन अकेला रह जाता है। इहुन की आंखों में आंसू आ जाते हैं, उसे बहुत बुरा लगने लगता है, वो रोने लगता है और सोचता है कि उसकी वजह से टीहुन हर्ट हो गया है। इसी तरह एक हफ्ता बीत जाता है। इहुन और टीहुन ने एक दूसरे को नहीं देखा होता है। इहुन को बुरा लगने लगता है कि टीहुन अब उसे देखता नहीं, ना ही उससे मैसेज में बात करता है। तो दूसरे दिन एक दिन की सवेरे इहुन अपने ऑफिस मतलब अपनी कॉफ़ी शॉप पे जाता है और वहाँ पर काउंटर पे बोलता है कि आज मैं थोड़ा जल्दी घर जाना चाहता हूँ। तभी वो काउंटर पे जो दूसरा लड़का होता है बोलता है इहुन तुम्हारा कोई देखने के लिए आया था। टीहुन को लगता है कि टीहुन आया होगा उसे देखने के लिए और वो बहुत खुश होता है। वो जल्दी जल्दी भाग के बाहर जाता है। जब वो बाहर जाता है तो कोई और नहीं मिलता उसे, लेकिन होंग भी दिखाई देता है और वो पूछता है तुम यहाँ क्यों हो। तभी होंग भी बोलता है कि मैं बस तुम्हें देखने आया था और कुछ नहीं। तो इहुन पूछता है तुम क्या चाहते हो। तो होंग भी बोलता है मैं बस तुम्हारे साथ वो सब कुछ करना चाहता हूँ जो टीहुन और जो तुमने टीहुन के साथ किया है।
मतलब होंगवी इहुन के साथ इंटीमेट होना चाहता है। तो इहुन बोलता है कि क्या बस इस रीज़न के लिए तुम मुझे परेशान कर रहे हो? और इहुन बोलता है मैं तुम में इंटरेस्टेड नहीं हूँ, इसलिए तुम यहाँ से जा सकते हो, और यदि तुम मुझे ज़्यादा परेशान करोगे तो मैं तुम्हारी कंप्लेन कर दूँगा। तभी दूसरी ओर ऑफिस में टिहुन काम में बहुत बिजी होता है और तभी उसका सीनियर आता है और बोलता है आज क्या टिहुन तुम ओवर टाइम कर रहे हो? तो टिहुन बोलता है हाँ मैं आज थोड़ा ओवर टाइम कर रहा हूँ। तो सीनियर बोलता है मुझे ऐसा क्यों लगता है कि आजकल तुम कुछ ज़्यादा ही डेली ओवर टाइम कर रहे हो, तुम्हें थोड़ा आराम रहना चाहिए और तुम्हें अपने घर भी थोड़ा जल्दी जाना चाहिए करके। तभी टिहुन अपने मन में सोच रहा होता है कि पता नहीं वो क्या चाहता है, क्योंकि जैसे ही जब भी वो इहुन को और होंगवी को साथ में देखता है तो उससे बहुत बुरा लगता है। ये सोच के वो अपने माथे पे हाथ रख लेता है और सैड हो जाता है। और इहुन वापस कॉफ़ी शॉप में जाता है और बोलता है मैं अपने घर जा रहा हूँ, अब बाद में मिलूंगा करके। कॉफ़ी शॉप में दूसरे लड़के को वैसा कह के जाता है और वो अपने मोबाइल में देखता है और देखता है कि वहाँ पर कुछ भी ना टिहुन का मैसेज है और ना ही कॉल है। लेकिन वो जैसे ही बाहर चला जाता है वैसे ही उसे वापस होंगवी मिलने लगता है, मिल जाता है। होंगवी इहुन को लगातार परेशान कर रहा होता है, तो इसी से वो परेशान हो जाता है। तभी इहुन डे केयर सेंटर में जाता है और अपने बच्चे के बारे में पूछता है। तो टीचर बोलती है कि टीनू आजकल बहुत ही डल हो गया है, उसका किसी चीज़ में मन भी नहीं लगता है, वो बस एक जगह पे चुपचाप बैठा रहता है। तभी इनको रियलाइज़ होता है कि ये सब कुछ जो हो रहा है वो शायद उसी की वजह से हो रहा है, क्योंकि इतने दिनों से इहुन अपने ही प्रॉब्लम्स में फंसा हुआ था, जिसकी वजह से वो टीनू के ऊपर कुछ ध्यान नहीं दे पा रहा था। और तभी वो फैसला करता है कि उसे ऐसा नहीं करना चाहिए और उसे थोड़ा ध्यान अपने बेबी के ऊपर भी देना चाहिए। और फिर वो टीनू के पास जाता है, बोलता है क्या तुम घर चलना पसंद करोगे? तो टीनू बोलता है श्योर, क्यों नहीं। और फिर बोलता है कि मैं आइसक्रीम भी खाना चाहता हूँ करके। और इहुन और टीनू दोनों डे केयर से बाहर निकलते हैं। तभी होंगवी वापस उन्हें मिलता है और टीनू जो है वो थोड़ा सा डर जाता है और इहुन के पीछे छुप जाता है। और इहुन अपने मन में सोच रहा था कि वो कैसे होंगवी से अपना पीछा छुड़ाए। तभी वो पूछता है, बोलता है कि तुम मुझे जाने दो, मेरे को ट्रबल करना बंद करो। तो होंगवी बोलता है यदि मैं ऐसा ना करूँ तो इहुन बोलता है तो मुझे तुम्हारे ग्रैंडपा से तुम्हारी शिकायत करनी पड़ेगी। लेकिन उसी टाइम पे देखते हैं कि टिहुन भी आ गया होता है और वो इन तीनों को, मतलब टीनू, इहुन और होंगवी को एक साथ में बात करते हुए देख। टिहुन आता है और देखता है कि ये तीनों एक साथ खड़े हुए हैं। तभी इहुन पूछता है टिहुन तुम यहाँ कैसे?
और हाई करता है। टीहुन लेकिन इग्नोर करता है और बोलता है कि सॉरी मैंने तुम लोगों को इंटरप्ट किया, और जाने लगता है। तभी इहुन आगे बढ़ता है टीहुन को रोकने के लिए और दूसरी तरफ टीनू बोलता है अंकल यून आप कैसे जा सकते हो करके। और दूसरी तरफ होंग भी इहुन का हाथ खींचता है और बोलता है तुम क्यों जा रहे हो, हम अपना कन्वर्सेशन आगे कंटिन्यू करते हैं। तभी इहुन गुस्सा हो जाता है और बोलता है तुम क्या कर रहे हो, मुझे जाने दो, मुझे तुमसे बात नहीं करनी है। और तभी टीनू भागता हुआ जाता है और जाके अंकल यून के पास पहुंच जाता है और बोलता है मत जाओ। वो रोने लगता है और वो इतनी तेज़ी से जाता है कि वो नीचे गिर पड़ता है। इहुन देखता है कि टीनू नीचे गिर गया और उसके मुंह से चीख निकल पड़ती है। और दूसरी तरफ वहाँ टीहुन देखता है कि टीनू नीचे गिर गया तो उसके भी मुंह से चीख निकल पड़ती है। वो भागा भागा जाता है और टीनू को उठाता है। इन दी एंड इहुन और टीहुन दोनों मिलकर टीनू को कंफर्ट करते हैं और बोलते हैं मत रो। लेकिन टीनू जो है बहुत रोने लगता है, बोलता है कि अंकल आपने मुझसे प्रॉमिस किया था कि आप रोज़ सवेरे मेरे लिए ब्रेकफास्ट बनाओगे, रोज़ मुझसे मिलोगे, आपने मुझसे झूठ क्यों बोला, आप मेरे लिए ब्रेकफास्ट भी नहीं बनाए, मुझे देखने भी नहीं आए। ऐसा कह के वो टीनू के गले लग जाता है और बहुत रोने लगता है। टीहुन को बहुत ही बुरा लगता है और वो टीनू को सॉरी बोलता है और फिर अपने मन में सोचता है कि शायद उसे ऐसा नहीं करना चाहिए था। उसके और इहुन के बीच में कितने भी प्रॉब्लम्स हो लेकिन उसे बच्चे को अवॉइड नहीं करना चाहिए था। तभी इहुन बोलता है कि कोई बात नहीं, thank you टीहुन। तभी टीहुन कवर अप करने के लिए बोलता है कि मैं सोच रहा था कि मैं तुम्हारे लिए कुछ अच्छा सा बाय करूं और मैं भूल गया, तो चलो चलते हैं, मैं तुम्हारे लिए कुछ अच्छी सी यमी सी चीज़ बाय करता हूँ। तभी दोनों मिलके इहुन की तरफ देखते हैं और बोलते हैं हम आइसक्रीम खाना चाहते हैं। तब टीहुन टीनू को अपनी गोद में लेता है और बोलता है चलो सब साथ चलते हैं और आइसक्रीम खाते हैं। और इसी बात को देख के टीनू बहुत खुश हो जाता है कि अब वो दोनों साथ में जाएंगे। टीहुन इहुन का हाथ पकड़ता है और टीनू को गोदी में लेता है और हाँ आगे चलता है। और वहीं होंगवी को सभी भूल जाते हैं क्योंकि होंगवी तो अनवांटेड था, वैसे भी उसकी किसी को फिक्र नहीं होती है। घर जाने के बाद टीनू बहुत थक चुका होता है तो वो सो जाता है। और तभी इहुन और टीहुन दोनों सोफे पे बैठते हैं और तभी इहुन फैसला करता है कि वो अब इस बात को ज़्यादा दिन तक नहीं छुपा सकेगा और वो सोचता है कि उसे टीनू के लिए ब्रेव होने की ज़रूरत है। तो वो कहता है टीहुन मैं तुमसे कुछ बोलना चाहता हूँ। और वो कहता है कि मैं तुमसे पहले माफ़ी मांगना चाहता हूँ क्योंकि मेरी वजह से ये सब कुछ मेस्ड अप हो गया है।
और फिर बोलता है 5 साल पहले, और फिर उसके बाद वो चुप हो जाता है। तभी वो बताता है धीरे धीरे कि तुम्हें याद है कि 5 साल पहले जब मैं तुमसे मिला था तो तुम्हारे रूट पे थे, मतलब तुम्हारा बॉडी हीट हो रहा था और तुम्हारे अंदर वो सारे फेरोमोन्स हो रहे थे जो कि तुम्हें एक लव बनाने के लिए उत्सुक कर रहे थे। तब मैंने सोचा कि मैं तुम्हारे साथ यदि एक बेबी कर लूँगा और तुम्हारे बेबी के साथ प्रेग्नेंट हो जाऊँगा तो कितना अच्छा होगा, और यही सोच के मैंने तुम्हारे साथ वो सब किया था, उसके लिए सॉरी। तो जो टीहुन है वो थोड़ा कंफ्यूज होता है और वो पूछता है इहुन तुम क्या कहना चाहते हो। तो इहुन अपने मन में सोच रहा होता है कि मैं टीहुन पे भरोसा करता हूँ, वो ज़रूर समझेगा जब मैं उसे पूरी बात बताऊँगा था। लेकिन जैसे ही वो ये सोचता है, वो सोचता है कि जितना मैं सोचता हूँ कि मैं उसे ये बात बताऊँगा उतना ही मैं नर्वस हो जाता हूँ और मैं ये बात उसके नहीं बताना चाहता, लेकिन फिर भी मेरे पास कोई चारा नहीं है और मुझे टीहुन को ये बात बतानी पड़ेगी। तो वो टीहुन से कहता है कि टीनू क्या फादर कोई और नहीं तुम हो, तुम्हारा बच्चा है टीनू। तो टीहुन जो है उसे बहुत शौक लगता है, बोलता है क्या कहा तुमने। और तभी इहुन बोलता है इससे ज़्यादा मैं तुम्हें क्या बता सकता हूँ, मैं बस इतना ही कह सकता हूँ कि उस वक्त मैं बहुत लोनली था, तुम तो जानते ही हो मेरे डैड एक्सीडेंट में मारे गए थे और मेरे पास कोई नहीं था, और जब मैंने तुम्हें देखा कि तुम रोड पे हो, हीट पे हो, तो मेरे से रहा नहीं गया और मैंने अपने आप को तुम पे फोर्स कर दिया। तभी टीहुन को लगता है कि इहुन को चुप हो जाना चाहिए। वो फटाक से इहुन की तरफ हाथ बढ़ाता है, बोलता है इहुन बस करो, चुप हो जाओ, ये तुम पे बहुत ही हार्ड डिसीजन हुआ होगा, तुम्हारे लिए ये सब हार्ड हुआ होगा। ये सब कह के वो इहुन को अपने गले लगा लेता है और कहता है thank you, thank you जो तुमने मुझे फाइनली ट्रूथ बता दिया, मैं ठीक हूँ करके। और तभी वो बोलता है कि इहुन तुम्हें याद है जब तुमने उस दिन मुझे किस किया था, मैं उस दिन चाहता तो अपनी दवाई ले सकता था, मेरे पॉकेट में था वो दवाई, लेकिन मैंने फिर भी उस दिन अपना दवाई नहीं लिया था, तो तुम्हें गिल्टी फील करने की ज़रूरत नहीं है। और मुझे लगता है कि जो मैंने तुम्हारे साथ किया हो सकता है उससे तुम एंग्री भी हो। और इहुन बोलता है टीहुन तो तुम ये कहना चाहते हो कि टीनू मेरा सन है? तो इहुन बोलता है हाँ टीनू तुम्हारा सन है। तभी टीहुन बोलता है कि मैं क्या कर रहा हूँ, मैं बहुत खुश हूँ, और वो हंसने लगता है और वो इहुन को thank you कहता है और उसके हाथ पे किस करता है और बोलता है thank you Tinu को इस दुनिया में लाने के लिए और टीनू को मुझे देने के लिए, और मैं इससे ज़्यादा कभी भी खुश नहीं था ये जान के कि मैं सिर्फ तुम्हें चाहता हूँ, लेकिन अब मेरे पास दो लोग हैं, अब मैं तुम्हें और टीनू दोनों को चाहता हूँ। टीहुन की आंखों में आंसू होते हैं क्योंकि टीहुन जो है उसे समझता है और वो कहता है कि वो बहुत खुश है, इससे पहले वो कभी भी इतना खुश नहीं हुआ, और वो उसे बार बार thank you कहता है टीनू को उसे देने के लिए। तभी इहुन अपने मन में सोचता है कि मैं सोचता था कि मैं अकेला ही खुश हूँ, लेकिन मैं नहीं जानता था कि जब मैं अपनी खुशी टीहुन के साथ बांटूंगा तो टीहुन भी खुश होगा। तो इहुन बोलता है मुझे खुशी है कि हम दोनों वापस फिर से मिले। और तभी दोनों बैठते हैं और इहुन टीहुन को बताता है कि टीनू को बग्स से डर लगता है और उससे तो शायद तितलियों से भी डर लगता है। तभी टीहुन बोलता है कि बिल्कुल मेरे जैसा, जब मैं छोटा था तो मुझे भी तितलियों से डर लगता था, अब बात और है कि अब मुझे नहीं लगता, लेकिन उस टाइम पे ज़रूर लगता था। तभी टीहुन पूछता है कि इहुन तुमने कैसे अकेले तीनों को पाल पोस के बड़ा किया, ये सब तुम पे बहुत ही हार्ड हुआ होगा। तब इहुन बताता है कि हाँ मैंने किसी तरह टीनू को पाल पोस के बड़ा किया, हमारे नेबरहुड भी बहुत अच्छे थे, वो सब टीनू को बहुत प्यार करते थे, और अब तो और भी अच्छा है क्योंकि अब तुम भी हो साथ में, और अब हम दोनों मिलके टीनू को एक अच्छा माहौल देंगे और उससे बहुत प्यार करेंगे। यही कह के इहुन और टीहुन एक दूसरे को किस करने लगते हैं और साथ में एक दूसरे के ऊपर अपना सिर रख के बैठे होते हैं। और इसी तरह उनकी रात ख़त्म होती है। दूसरे दिन सवेरा होता है, इहुन वापस अपने कॉफ़ी शॉप पे काम पे जाता है, लेकिन जैसे ही वो कॉफ़ी शॉप पे पहुंचता है वहाँ पर वापस होंग भी आ जाता है और बोलता है ये अजीब है कि कल तुम लोग मुझे अकेला छोड़ के चले गए थे। और तभी इहुन बोलता है कि तुम्हें वैसे भी कौन साथ ले जाएगा, तुम्हारी किसी को नहीं पड़ी है। तभी होंग भी बोलता है कि मैं तुम्हें कुछ कहना चाहता हूँ। तभी इहुन बोलता है मैं तुम्हें कुछ नहीं चाहता, मैं कहना चाहता हूँ मैं अपने घर वापस जा रहा हूँ। ये सोच के वो अपना सामान उठाता है और जाने लगता है।
और इहुन को वापस होंग भी परेशान करने लगता है। तो वो इहुन अपने मन में सोचता है इस बार मैं आइडल नहीं बैठूंगा, मैं ज़रूर कोई एक्शन लूँगा, बिना एक्शन लिए हुए कुछ हो नहीं सकता। तो वो उसके ग्रैंडफादर को मैसेज कर देता है और बोलता है कि तुम्हें याद है कुछ साल पहले एक इंसान ने, मतलब एक इंसान के साथ कुछ स्कैंडल हुआ था और omega का स्कैंडल था जिसको तुमने छेड़ा था, और ये बात यदि ग्रैंडफादर को तुम्हारे पता चल जाएगी तो फिर तुम्हारे लिए मुसीबत हो जाएगी करके। तो होंग भी बोलता है तो क्या तुम मुझे धमका रहे हो, ये मत सोचना कि इससे कोई फ़र्क पड़ेगा। अब तो जो नेबरहुड का शेफ है और चेयरमैन है वो सब तो रिटायर भी हो चुके हैं, अब किसी कहाँ कुछ पता चलेगा। और तभी बोलता है होंग भी बोलता है कि तुम्हें ऐसा लगता है कि मैं अपने आप को तुम पे फोर्स नहीं कर सकता, मैं तुम पे अपने आप को फोर्स कर सकता हूँ। इहुन सोच रहा था कि वो क्या करेगा अब, तभी टेहुन आ जाता है और इहुन को अपनी बाहों में भर लेता है और होंगवी को धक्का दे के थोड़ा दूर कर देता है और बोलता है इहुन से दूर रहो। और टेहुन बोलता है इहुन को कि मैं जितनी जल्दी हो सकता था उतनी जल्दी मैं आया तुम्हारा टेक्स्ट पढ़ने के बाद, तुम ठीक हो? इहुन बोलता है हाँ मैं ठीक हूँ। और उसके बाद तभी इहुन और टेहुन दोनों बोलते हैं कि हमारे साथ मैस करना बंद करो। तभी होंगवी को भी लगता है कि ठीक है अब ज़्यादा उनको मैस नहीं करना चाहिए और वो पीछे हट जाता है और बोलता है ठीक है मैं आपसे तुम्हें कोई प्रॉब्लम नहीं दूंगा, लेकिन तुम भी मेरे ग्रैंडफादर को कुछ मेरे बारे में मत बताना। ऐसा कह के होंगवी चला जाता है और इहुन और टेहुन एक साथ खड़े होते हैं और वो टेहुन बोलता है चलो घर चलते हैं। घर पहुंचते से ही टेहुन इहुन को किस करने लगता है। उनका किस बहुत ही डीप होता चला जाता है, उनके बीच में इंटीमेट सीन होने लगता है। तभी इहुन पूछता है कि टेहुन तुम इतनी हरी में क्यों हो, थोड़ा सा आराम से भी तो आगे बढ़ सकते हैं हम। तो वो टेहुन बोलता है कि तुम्हारे में से हॉर्नविंग की स्मेल आ रही है और मुझे ये अच्छी नहीं लगती, इसीलिए मैं अपनी स्मेल से तुम्हें कवर अप करना चाहता हूँ, जिससे सिर्फ तुम मेरे और मेरे रहोगे। मैं तुम्हें एक ऊपर तक भर देना चाहता हूँ। और ऐसा कह के वो इहुन के कपड़े उतारने लगता है और इहुन के साथ प्यार करने लगता है और इन दोनों के बीच में इंटीमेट सीन चालू हो जाता है। इहुन बोलता है कि अब वो ज़्यादा नहीं ले सकता है और टिहुन बोलता है कि वो भी अब ज़्यादा नहीं ले सकता है और दोनों के बीच में एक इंटीमेट रिलेशनशिप वापस बनने लगता है। इहुन और टिहुन के बीच में जब ये लव मेकिंग चल रहा होता है तब टिहुन इहुन को बोलता है कि तुम बहुत ही क्यूट लग रहे हो, तुम्हें नहीं पता कि तुम इतने ज़्यादा सुंदर लग रहे हो कि मैं और भी ज़्यादा उत्तेजित हो रहा हूँ और अब मैं अपने आप को कंट्रोल नहीं कर सकता। और इसी के साथ उन दोनों की रात ऐसे ही कटती है और दूसरे दिन की सवेरे होती है। सवेरे जब होती है तो टीनू भागता हुआ आता है और बोलता है अंकल यून, अंकल यून, और देखता है कि अंकल यून के हाथ में एक बैग होता है। टीहुन वो बैग टीनू को देता है। टीनू देखता है कि वो आइसक्रीम का बैग है, तभी वो बोलता है आइसक्रीम आइसक्रीम, और यूहुन तभी आ जाता है और बोलता है कि तुम अभी आइसक्रीम नहीं खा सकते, लेकिन फिर भी टीनू कुछ सुनता नहीं है और आगे चला जाता है आइसक्रीम का बैग लेते। तो इहुन जो है वो टीहुन की तरफ देख के बोलता है तुम्हें नहीं लगता कि तुम कुछ ज़्यादा ही टीनू को बिगाड़ रहे हो, इस तरह से हर बार कुछ ना कुछ लेके आ जाते हो। तो टीहुन बोलता है कि लेकिन टीनू को पसंद है इसलिए मैं लेके आया। तो इहुन सोचता है हाँ ये तो होना ही था, आखिर बाप बेटे दोनों एक ही जैसे हैं। और फिर इहुन और टीहुन एक दूसरे को किस करते हैं और फिर उसके बाद दोनों एक दूसरे के सामने क्यूटली पेश आते हैं। और तभी इहुन बोलता है कि वो जाओ जाके अपने आप को वॉशअप करो, मैं डिनर बनाने जा रहा हूँ। इहुन की बात को रिप्लाई देता है टिहुन और चला जाता है नहाने के लिए। अब की बार जब वो बाथरूम में जाता है तो वहाँ पर 3 ब्रश होते हैं, एक उसका, एक टीनू का और एक इहुन का। और वो बोलता है कि अब तो मैं इहुन के घर में इतना आता जाता रहता हूँ कि मैंने अपना एक सेट इहुन के घर में ही रख दिया है। और ये सोच के वो बहुत खुश हो जाता है। उसके बाद इहुन ने खाना बना लिया होता है और उसने टेबल पे खाना सर्व कर लिया होता है और सब मिलके खाना खा रहे होते हैं। खाना खाने के बाद इहुन और टिहुन एक साथ कमरे में बैठे होते हैं और तभी टिहुन बोलता है हे इहुन। तभी इहुन पूछता है क्या हुआ। तभी टिहुन बोलता है क्या तुम मेरे साथ मूव इन करना चाहते हो, मतलब एक ही घर में तुम मेरे साथ रहना चाहते हो क्या। ये चैप्टर आखिरी चैप्टर है, ये 27वां चैप्टर है इस कहानी का और ये सीज़न 1 है और ये सीज़न 1 इस चैप्टर के बाद ख़त्म हो जाएगा। यदि आपको ये स्टोरी सीज़न 2 की जाननी है या सुननी है तो आप कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं, मैं सीज़न 2 और साइड स्टोरी दोनों बना दूंगी, लेकिन उसके लिए आपको मुझे बताना पड़ेगा। चलिए आगे चलते हैं और देखते हैं कि इस आखिरी चैप्टर में क्या हो रहा है।
तो जब टीहुन पूछता है इहुन से क्या तुम मेरे साथ मूव इन करना चाहते हो करके, तो इहुन उसकी तरफ देखता है और बोलता है कि हम अभी भी तो एक साथ ही रहते हैं, हमें उधर पे शिफ्ट होने की क्या ज़रूरत है। तभी टीहुन पूछता है कि हम एक साथ क्यों नहीं रह सकते। तब इहुन बोलता है लेकिन हमने तो अभी अभी एक दूसरे को डेट करना चालू किया है, ये क्या कुछ जल्दबाजी नहीं हो जाएगा एक साथ में रहना। तो और तभी बोलता है कि ठीक है मैं सोचता हूँ इस बारे में। और लेकिन इहुन वाकई में मन ही मन में स्केर्ड रहता है क्योंकि उसे लगता है कि यदि टीहुन और वो एक साथ रहेंगे तो हो सकता है उसका जो इहुन की आदतें हैं और उसका जो स्वभाव है उसमें कुछ बुरी चीज़ें भी हो सकती हैं, और वो उन बुरी चीज़ों को यदि टीहुन देख लेगा तो शायद टीहुन को अच्छा नहीं लगेगा। इस बात को सोच के वो थोड़ा नर्वस रहता है कि वो टीहुन के साथ उसके घर में शिफ्ट होए या ना होए। लेकिन फिर दूसरी तरफ टीहुन को जब टीहुन बेचारा दुखी हो जाता है क्योंकि इहुन ने अभी तक उसे कोई जवाब नहीं दिया होता है, एकदम पपी आईज बना के दुखी होके बैठ जाता है। तभी इहुन बोलता है टीहुन मेरी तरफ देखो, और फिर कहता है कि अभी हमारा रिलेशनशिप अभी अभी चालू हुआ है तो हमें थोड़ा और टाइम लेना चाहिए, तो हम थोड़ा और टाइम लेंगे और उसके बाद फिर हम एक साथ रहेंगे। तो टीहुन फटाक से तैयार हो जाता है और इहुन के भी मन में जान में जान आती है कि टीहुन समझ गया है। और तभी इहुन उठता है सोफे पे से और टीहुन को पूछता है क्या तुम कुछ पीना चाहते हो। तो तभी टीहुन उसका हाथ पकड़ लेता है उनका और बोलता है इहुन एक सेकेंड रुको, और इहुन को अपनी गोदी में बिठा लेता है। और तभी इहुन बोलता है टीहुन क्या हुआ। तब टीहुन बोलता है कि मैं कुछ नहीं पीना चाहता, मैं बस तुम्हारे साथ इसी तरह बैठना चाहता हूँ। इहुन बोलता है क्यों। तो टीहुन बोलता है कि टीनू जो है दूसरे रूम में सो रहा है, तो क्यों ना हम थोड़ी देर कडल करें और किसी को पता भी नहीं चलेगा, और मैं अंदर नहीं डालूंगा, मैं बस ऊपर से थोड़ा सा रब करूंगा करके, तो क्या ये ठीक रहेगा। तो इहुन टीहुन की आंखों में देखता है और बोलता है कि टीहुन कितना क्यूट लग रहा है, और हाँ कह देता है। और हाँ कहते से ही टीहुन और इहुन एक दूसरे को किस करने लगते हैं और ये किस एक डीप होता जाता है। इहुन को वो सोफे पे लेटाता है और टीहुन उसको फिर से एक किस करता है। वो कुछ खास नहीं करता, बस वो थोड़ा सा उसके शरीर को रब करता है और कुछ नहीं करता। लेकिन इहुन के मुंह से तरह तरह की आवाज़ें निकलने लगती है और इहुन को अपना मुंह दबाना पड़ता है क्योंकि दूसरे कमरे में टीनू सो रहा होता है, वो नहीं चाहता कि उसकी आवाज़ें दूसरे कमरे तक पहुंचे।
और तभी वो बोलता है कि तुमने तो कहा था कि तुम सिर्फ रब करोगे, फिर तुम क्या कर रहे हो। और तभी टीहुन बोलता है लेकिन तुम कुछ ज़्यादा ही बैठो नीचे की तरफ से, तो मुझे तुम्हें थोड़ा सा लूज़ करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। और तभी इहुन बोलता है क्या तुम वाकई में ये करना चाहते हो करके। और वो इहुन को प्लेजर देने लगता है और इहुन को अच्छा फील कराने लगता है। वो दोनों इंटीमेट हो जाते हैं और तभी उनके बीच में ये सब चलता ही चलता ही चला जाता है। ऐसे करते करते उनकी ये रात एक पैशनेट रात में बदल जाती है। आखिरी में वो दोनों अपने को एक दूसरे को फिर से एक बार किस करते हैं। दूसरे दिन उठते हैं दोनों और टीहुन अपने ऑफिस जाता है और वहाँ पर उसे पता चलता है कि उसे एक प्रोजेक्ट दिया गया है जिसका वो इंचार्ज है। और जो प्रोजेक्ट देती है लेडी वो कहती है कि अब आज से तुम्हें इस प्रोजेक्ट पे काम करना पड़ेगा। और टीहुन जो है वो थोड़ा नर्वस होता है क्योंकि पहले कभी भी उसने इसका काम ऐसा बड़ा काम नहीं किया होता है कि वो एक प्रोजेक्ट का पूरा मैनेजर हो और प्रोजेक्ट को लीड करे। तो ये सीज़न 1 यहाँ पर ख़त्म हो गया है। यदि आप चाहते हैं कि मैं सीज़न 2 लेके आऊँ तो प्लीज़ मुझे कमेंट बॉक्स में बताइए। इसके साथ सीज़न 2 और साइड स्टोरी भी है, यदि आप इंटरेस्टेड होंगे तो मैं दोनों अपलोड करूँगी। धन्यवाद ये स्टोरी देखने के लिए। यदि आपको स्टोरी पसंद आई हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और लाइक भी कीजिए। यदि आपको लगता है कि आप इसे किसी के साथ शेयर करना चाहते हैं तो उसे भी शेयर कीजिए। Thank you for watching.